Good afternoon everyone. हम कुछ बेसिक बातें आपको बता दें कि प्रीलिम्स में जो हमारा टेस्ट का होता है, अभी आपको टेस्ट पेपर दिया जाएगा, उसके पहले कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको बता दें, क्योंकि अगर आप यहाँ पे आए हैं तो कुल मिला के मैं बार बार ये बात कहता हूँ, पूरे एग्ज़ाम में आपने जितना पढ़ रखा है वो लगभग पर्याप्त है। जिन लोगों ने नहीं पढ़ा होगा थोड़ी बात उनको हम बता देंगे। इसे नज़रिया बड़ा इंपॉर्टेंट होना चाहिए। कई बार हम, क्योंकि मुझे लगता है कि आप आप में जो प्रतिभा है, क्षमता है, कई बार हम घबराते इसलिए हैं कि हम बिलावजह इंफॉर्मेशन ओवरलोड पे भाग रहे हैं। ये सूचना इकट्ठा कर लिया, ये सूचना इकट्ठा कर लिया, और आप कितना भी पढ़ लें आपको हमेशा सूचना कम रहेगा। आप कभी किसी पीटी देने वाले व्यक्ति से पूछिए कि आपको क्या लगता है एग्ज़ाम कैसा गया, तो अगर वो सीरियस कैंडिडेट होगा तो कहेगा यार सेटिस्फाइड नहीं हूँ, ये सही कर सकता था, गलत हुआ। यानी याद रखिए, आपके स्टेज में कभी भी ऐसा कोई समय नहीं आएगा जब आपको ये लग जाएगा कि मेरी तैयारी कंप्लीट हो गई है, क्योंकि मानव होने के नाते हम ही कंप्लीट नहीं है। हकीकत की बात तो ये है। और जिस दिन हम कंप्लीट हो जाएंगे उस दिन ऐसा है तो लैपटॉप होंगे, कैमरा होंगे, मार्कर होंगे, ये कंप्लीट है। हम इनकम्प्लीट हैं। पहले अपने आप को समझ लीजिए, इसे तैयारी करिए आराम से, इन्फॉर्मेशन देख लीजिए, और मैं आपको बता दूंगा क्या पढ़िए क्या ना पढ़िए। नज़रिया मैं थोड़ा सा बदलने का प्रयास करूंगा, ज़्यादा दबाव मत रहिए। और जवानी और दबाव दोनों विरोधी हैं। कई बार तो आजकल तो यार बच्चों को देख के मैं बड़ा, जवानी में दबाव मतलब सब है, लेकिन बा, बात की बातें होती रहेंगी। ये देखिए, मैं मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ। जिस बाजार में आप हैं, जिस जगह है, आपके ऊपर तमाम दबाव है। जितना पढ़ लेंगे, फिर लाइब्रेरी में गए, एक स्टूडेंट पढ़ पढ़ रहा है, अरे तुमने ये पढ़ा है, मैंने तो ये, फिर दिल की धड़कनें बढ़ गई, यार मैंने ये पढ़ा है ये नहीं पढ़ा है। इसलिए एक बात याद रखिए, क्या तय करना है, सीमा। आप याद रखिए, और सीमा तय कैसे करें, बेसिक कुछ बात बता दें आपको कैसे हम जिन बातों पे थोड़ा डिस्कशन करेंगे। पहला, क्या पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, क्या छोड़ देना है, किधर बिल्कुल भी नहीं देखना है, याद रखिए। अच्छा, दिल तो पागल है, कई बार हम कई जगह नहीं देखते हुए भी देखना नहीं चाहिए, फिर भी बार बार उधर ही देख रहे हैं, नहीं होना चाहिए ऐसा। यही मानव मनोविज्ञान है। इसे कहाँ नहीं देखना है, मैं आपको बाउंड्री लाइन तय कर दूं। अगर आप चार महीने तक वहां वहां नहीं देखे तो समझिए पीटी नहीं, पता नहीं क्या क्या पास हो जाएगा। बस एक बार बात मान लीजिए। पहला, अब देखिए क्या पहला क्या पढ़ना है, पहला पहले हम देख लें क्या पढ़ना है, फिर कैसे पढ़ना है, क्या स्रोत होंगे। उसके अलावा अपने आप ही लॉजिकल उत्तर मिल जाए क्या नहीं पढ़ना है। अब ये और कैसे सवाल होते हैं, पढ़ना क्या है पहला, दूसरा, फिर प्रश्न की प्रकृति कैसे होती है, नेचर ऑफ क्वेश्चंस कैसे होते हैं, क्या हमें पढ़ा जाना चाहिए, कैसे पढ़ा जाना चाहिए, कैसे पढ़ा जाना चाहिए। फिर फिर देखें कि हमारे पढ़ने का स्रोत क्या होना चाहिए, सोर्स क्या होना चाहिए। और इसी एक एक डायमेंशन में हम बड़ी सारी चीज़ें शामिल करते जाएंगे। जैसे अगर हम देखें पढ़ना क्या चाहिए, तो पॉलिटी में, पॉलिटी जो आपका सिलेबस है उसमें आप देखेंगे प्रश्न पेपर खूब देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, एक बार नहीं, दो बार नहीं, एक ही तरीका है। और सबसे बड़ी बात, केवल आईएएस का पेपर देखिए, आईएएस के पीटी में, स्टेट पीटी में जमीन आसमान का फर्क होता है। आधे बच्चे यही गलती करके परेशान रहते हैं। अगर आप आरओ का एग्जाम देना चाहते हैं तो एक दो साल रोक दीजिए। अगर आप स्टेट एग्जाम देना चाहते हैं तो उसके बाद आप स्टेट एग्जाम दीजिए, हो सकता है पास हो जाए। अगर ये गलती करेंगे कि हम स्टेट भी देखते रहें, आईएएस भी देखते रहें, तो हमेशा डाइवर्जन आप करेंगे, अंततः गलती करेंगे। आईएएस के पीटी का पेपर का नेचर ही बिल्कुल अलग किस्म का होता है। हम आपको एक प्रश्न आपको एग्जाम्पल बताएंगे, कहाँ से प्रश्न है, स्रोत क्या है, और मैं क्यों स्रोत बता दूंगा। तो जैसे क्या पढ़ना है, तो कुछ चीज़ें हैं जो इन्फॉर्मेशन के तौर पे हैं। जैसे अगर हमसे पूछा जाए कि क्या पढ़ना है, तो पॉलिटी में पहला सवाल आता है कि संविधान संशोधन पढ़ा जाए ना पढ़ा जाए। संविधान संशोधन पढ़ना है या नहीं पढ़ना है? पढ़ना है, वह फैक्ट है। कहीं पीटी मेंस में फर्क आ रहा है, मेंस में क्यों है, कैसे है, ये इंपॉर्टेंट है। पीटी में है या नहीं है। पीटी कंडीशन दो, ये क्रिस्टल क्लियरिटी पहला, नो कंफ्यूजन। और कंफ्यूजन कैसे नहीं होगा, जितने बारीक तरीके से बार बार पढ़ेंगे और लिमिटेड चीजें पढ़ेंगे। कैसे? अब हमारे संविधान में आज तक कितने संविधान संशोधन हो चुके हैं? 105। अब देखिए, संभव है क्या सारे 105 संविधान संशोधन हम याद कर जाएं? नहीं, नहीं याद कर पाएंगे। तो फिर सवाल है कि अगर आपको अब देखिए कैसे पढ़ा जाता है, तो आपने देखा कि हम 10 संविधान संशोधन, अगर मुझे 105 में कोई 10 निकालना हो तो मैं किस को पिक करूंगा?
देखिए, पहला पढ़ने का तरीका, बी सेलेक्टिव। अब अगर आप कहेंगे कि नहीं सर मैं 105 संविधान से पूरा देखना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा भाई पूरे चार पेपर है, आपका सिलेबस है, ये देख लो आप, सारे सेक्शन है, उतना क्या कर पाओगे? पहले कॉस्ट बेनिफिट देखते हैं, कितना पढ़ा कितना काम का है, और वो कैसे पता चलेगा पेपर। ये गलती बिल्कुल ऐसे काम करे सेल्समैन काम करता है, एक घंटे पढ़ा क्वेश्चन सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ, मतलब ही नहीं। अगर सॉल्व नहीं हुआ इसका मतलब पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। तो देखिए पहला टेक्निक क्या है, क्या पढ़ना है, सारी बातें नहीं है। तो अब अगर मैं आपको पिक करूं कि इन 105 में 10 कौन बड़े हैं, पहला संविधान संशोधन, पहला लैंडमार्क है। क्यों है? इंफॉर्मेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके पीछे कहानी। अब कैसे पढ़ेंगे? अब पहला संविधान संशोधन पढ़ना हुआ, देखिए पहला पढ़ने का तरीका, बी सेलेक्टिव। अब अगर आप कहेंगे कि नहीं सर मैं 105 संविधान से पूरा देखना चाहता हूँ, तो मैं कहूँगा भाई पूरे चार पेपर है, आपका सिलेबस है, ये देख लो आप, सारे सेक्शन है, उतना क्या कर पाओगे? पहले कॉस्ट बेनिफिट देखते हैं, कितना पढ़ा कितना काम का है, और वो कैसे पता चलेगा पेपर। ये गलती बिल्कुल ऐसे काम करे सेल्समैन काम करता है, एक घंटे पढ़ा क्वेश्चन सॉल्व हुआ कि नहीं हुआ, मतलब ही नहीं। अगर सॉल्व नहीं हुआ इसका मतलब पढ़ने का कोई फायदा नहीं है। तो देखिए पहला टेक्निक क्या है, क्या पढ़ना है, सारी बातें नहीं है। तो अब अगर मैं आपको पिक करूं कि इन 105 में 10 कौन बड़े हैं, पहला संविधान संशोधन, पहला लैंडमार्क है। क्यों है? इंफॉर्मेशन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके पीछे कहानी। अब कैसे पढ़ेंगे? अब पहला संविधान संशोधन पढ़ना हुआ तो हम ऐसे रटेंगे नहीं, पहला संविधान संशोधन ये, उससे मतलब नहीं है। हम इसको स्टोरी बनाकर पढ़ेंगे, एक पूरे कॉन्टेक्स्ट में, संदर्भ में, जैसे हमें भार न पड़े, ऐसा न लगे कि हम कोई तथ्य सुन रहे हैं, ऐसा लगे हम कोई कहानी पढ़ रहे हैं। और कहानी कैसे है कि पहले संविधान संशोधन में कैसे संसद और न्यायपालिका के बीच शक्तियों का टकराव हुआ, संकरी प्रसाद केस, संकरी प्रसाद कौन थे, मामला क्यों सुप्रीम कोर्ट में आया, जमींदारी उन्मूलन का पूरा मामला था, और पहली बार ऐसा लगा कि संपत्ति के अधिकार को सीमित किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है, फंडामेंटल राइट को सीमित किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है। ये सारे मुद्दे थे, ये उसके पीछे कहानी थी जिसके पीछे पहला संविधान संशोधन आया। तो आप किसी भी चीज़ को पहले कॉन्टेक्स्ट में देखिए, एनसीईआरटी कैसे लिखी गई है, एनसीईआरटी एनसीईआरटी हम बार बार क्यों कहते हैं, एनसीईआरटी पढ़ते जाएंगे दिमाग पे दिमाग बोझ नहीं आता, ऐसा लगता है पूरी स्टोरी जा रही है पूरी। मैं आपको सारी तथ्य स्टोरी के माध्यम से बता दूंगा। पहला संविधान संशोधन नंबर एक, दूसरा चौबीसवां, पच्चीसवां दोनों पेयर में चलते हैं। उसके अलावा भी अड़तीसवां, उनतालीसवां, चौथा बयालीस, चौवालीस, फोर्टी सेकेंड, फोर्टी फोर्थ, फिर पांचवा, उसके बाद फिफ्टी सेकेंड, सिक्सटी वन, इसके अलावा सेवेंटी थ्री, सेवेंटी फोर्थ जो आपके सिलेबस में लिखा गया है, वो ध्यान से कभी सिलेबस को पढ़िएगा। आपके सिलेबस में एक ही चीज़ लिखी गई है, बाकी लिखा क्या गया है? भारतीय संविधान, भारतीय राज व्यवस्था, शासन, गवर्नेंस, इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम, ये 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 सारे शब्द दिए गए हैं, कहीं पर उससे स्पेसिफिक शब्द नहीं दिया गया है। आपके पीटी के सिलेबस में ये नहीं दिया गया कि राष्ट्रपति, कार्यपालिका, न्यायपालिका, केवल एक शब्द का प्रयोग है, भारतीय संविधान। तो भारतीय संविधान शब्द का जब प्रयोग है, लेकिन एक ऐसा टॉपिक है जो स्पेसिफिकली मेंशन है, पंचायती राज। तो वही सिलेबस एक बार ध्यान से देखते हैं तो पंचायती राज से सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट अपने आप में इंपॉर्टेंट हो ही जाता है। फिफ्टी वन इसलिए fifty two anti defection act बार बार चर्चा में आता रहेगा। सिक्सटी वन हमें मतदान का अधिकार मिला था, नागरिकों के लिए बहुत बड़ा, बहुत बड़ी बात थी। और वैसे आप कह सकते हैं कि उसके बाद एटी सिक्स भी इंपॉर्टेंट है, राइट टू एजुकेशन। उसके बाद आप थोड़ा सा स्कोर पीछे कर दें, उसके बाद आप आ सकते हैं, बड़े सारे हमारे पास हैं, लेकिन उसमें अगर पिक करना हो तो हम किस पे जाएंगे? नाइन्टी नाइन्थ। और जीएसटी किससे आया? वन जीरो, और चाहे तो आप एक सौ तीन को भी शामिल कर सकते हैं। एक सौ तीन में क्या था? आर्थिक आधार पर आरक्षण। यानी अगर हमने बहुत टाइटली सिलेक्ट किया, इतने संविधान संशोधन के पीछे बड़ी कहानियां हैं, बड़े किस्से हैं, बड़े महत्वपूर्ण हैं। पहले पीटी में ये कोशिश करिए, पहली गलती कि नहीं संविधान संशोधन पूरा नहीं पढ़ना है, बी सिलेक्टिव। देखिए हमने सीमा खींच दी कि नहीं, कहाँ नहीं देखना है। इसके अलावा अब आप कहेंगे सर ये बताओ अगर इसके अलावा पूछ लिया गया तो मैं कहूँगा नहीं पूछा जाएगा। आप कहें ना ना सर नहीं, नहीं पूछ लिया गया तो बताओ आप क्या करोगे, छोड़ दोगे। अच्छा इधर देखिए, सबके पीछे पड़ने के कारण कोई एक भी नहीं मिल पाता।
लाइफ में बड़ी गंभीर समस्या आती है। मतलब मैं किसके पीछे, मैं सेवाओं के पीछे, एग्जाम के पीछे। अब पता नहीं क्या समझ रहे हैं इस बात का मतलब। सबके पीछे नहीं पढ़ना है कि आर ओ भी एस ये भी ये भी ये भी, सब वहां से छूटेगा। इसलिए संविधान संशोधन पढ़ लिया हमने। ऐसे ही तरीका हो जाए, अगर 395 आर्टिकल चूज करने हैं, मैं उसमें से 15-20 आर्टिकल चूज करना हो तो यह है सेलेक्टिव तरीका। और आप कहेंगे कि अच्छा सर इसके अलावा अगर मान लीजिए आ जाए तो क्या होगा, तो तरीका ये है, उस उस चीज़ को पढ़ने कोई फ़ायदा नहीं जो सब गलत करेंगे। वो चीज़ कभी गलत नहीं होनी चाहिए जो कोई गलत नहीं करेगा। एग्जाम पास करने का तरीका ये है, अगर आप 100 में 100 क्वेश्चन अटेम्प्ट कर रहे हैं तो आपकी बेसिक गलती ये है कि आप पीटी क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। हमें 100 नहीं 60 70, ये मान के चलना है कि सारे प्रश्नों का उत्तर हमें नहीं देना है, ये मान के चलना है कि हम सारी चीज़ नहीं पढ़ सकते, ये मान के चलना है ज्ञान के लिए पढ़ना मना है, मना है। और हम कई बार ज्ञान के लिए कैसे पढ़ते हैं, अब अगर अनुच्छेद सोलह चार की 3 दिन व्याख्या हो रही है, दोस्तों व्याख्या करने वाला ही महान है, वो तो आपको ले डूबेगा फिर। अच्छा, जब पहले पहले बच्चे पढ़ने आते हैं तो उनको लगता है यार सर के पास क्या ज्ञान है, ज्ञान ज़्यादा ही है कुछ डुबाने के लिए। ये गलतियां कहाँ कहाँ मैं सीमा बताता जाऊंगी कि बिना सीमा के हमारा काम चल नहीं पाता। अब आप देखिए, अब आपको मैं बता दूं कि ये आप कहेंगे सर इन्हीं को क्यों चूज किया, क्योंकि हमारे संविधान संशोधन में आधे तो वो है कि आरक्षण की सीमा को 10 साल के लिए बढ़ा दिया गया, आधे संविधान संशोधन वो है जो नवीन सूची में विषय को शामिल कर दिया गया, आधे संविधान संशोधन वो है जो इन्हीं के कम्प्लीमेंट्री बन जाते हैं। इसलिए बाकी चीज़ों को हम लगभग छोड़ सकते हैं, इन चीज़ों को नहीं। तो अगर पीटी के पास करने का तरीका है तो इन चीज़ों को याद रखिए। अब आप कोई इसमें संविधान संशोधन बताइए, थर्टी एथ आप कहेंगे, थर्टी नाइन कहेंगे, तो मैं आपको ऐसे नहीं बताऊंगा थर्टी एट थर्टी नाइन। ये थर्टी एट संविधान संशोधन नहीं, इंदिरा गांधी के दुर्गा बनने की कहानी है। इसे संविधान संशोधन मत मानिए। इंदिरा गांधी 1971 में चुनाव जीती, और चुनाव जीती तो कैसे कहलाई हो, देवी है, दुर्गा है, चामुंडा है। यानी ये बताइए, लोकतंत्र में कोई व्यक्ति होता है, चामुंडा होता है? लोकतंत्र के फिलॉसफी है कि मैं भी बराबर आप भी बराबर, सबका मतदान का अधिकार। लेकिन कई बार व्यक्ति तो बड़ा हावी हो जाए, जैसे आज मोदी के पास नहीं है। आपने तो मोदी को देखा है, जहां जाओ तो मोदी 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 चिल्लाते रहते हैं लोग। अच्छा, लोकतंत्र बड़ा गड़बड़ होता है, न भी मानो तो ही गड़बड़ा जाएगा। इंदिरा इंदिरा गांधी के बारे में कहा जाता था पूरे कैबिनेट में एक ही पुरुष था, बाकी सब महिला थी, वो इंदिरा गांधी थी। तो आपको याद दिला इंदिरा गांधी इतनी पावरफुल प्राइम मिनिस्टर थी, लेकिन मामला गड़बड़ाया जून 26 1975, और 75 वो ईयर है जो बड़ा अपने आप में इंटरेस्टिंग है, शोले रिलीज हुई थी। और उसी 75 में इंदिरा गांधी ने आपातकाल लगा दिया, और जैसे ही आपातकाल लगाया तो अब उन्हें दो संविधान संशोधन की सख्त आवश्यकता पड़ी, थर्टीथ एंड थर्टी नाइन्थ। और ऐसे दो संविधान संशोधन की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि अब इंदिरा गांधी ने कहा कि जब राष्ट्रपति को अध्यादेश जारी कर देगा न्यायपालिका उसको नहीं देखेगी। तो न्यायपालिका ने वहीं, न्यायपालिका भी वहीं बैठी थी, न्यायपालिका ने कहा भाई हम किस लिए संविधान में, इंदिरा गांधी ने कहा चुप करो, बेकार की बात करता है, अभी मैं जो बता रहा हूँ सुन। न्यायपालिका ने कहा यही वो समय था जब प्रतिबद्ध न्यायपालिका के विचार दिया गया, पीटी को पूछा गया सवाल है, कमेटी जुडिशरी, प्रतिबद्ध न्यायपालिका। इंदिरा गांधी ने कहा कि न्यायपालिका प्रतिबद्ध का मतलब है कि जो मैं कहूँगी, जो पार्टी कहेगी वो न्यायपालिका करना पड़ेगा, जबकि हमारे यहाँ न्यायपालिका की उत्तरदायित्व संविधान के प्रति है, पार्टी के प्रति है, संविधान के प्रति है। तो ये न्यायपालिका, और जैसे इंदिरा गांधी ने जो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने चुनाव रद्द किया, फिर इस बात को लेकर उच्चतम न्यायालय आई और इसे थर्टी संविधान संशोधन से कहलवा दिया कि ये एक, एक साथ दो दो आपातकाल चल सकता है, राष्ट्रीय आपातकाल का न्यायिक पुनरावलोकन नहीं होगा, अध्यादेश का न्यायिक पुनरावलोकन नहीं होगा, क्योंकि वो लगातार अपनी शक्तियों को बढ़ाना चाहती थी। और फिर थर्टी नाइन की आवश्यकता क्यों पड़ी? क्योंकि वो चाहती थी कि जब आने वाले समय में राष्ट्रपति का चुनाव, उपराष्ट्रपति का चुनाव, प्रधानमंत्री का चुनाव, स्पीकर का चुनाव, ये संवैधानिक पदाधिकारियों के चुनाव न्यायपालिका के दायरे में जाने ही नहीं चाहिए। तो ये उनका बहुत बड़ा स्टेप था। यानी उनके हर काम से ऐसा लगता था कि न्यायपालिका की शक्तियों को पीछे करना चाहती हैं, इसलिए थर्टी नाइन्थ आया। अब थर्टी नाइन को बिना कहानी और बिना कॉन्टेक्स्ट से पढ़ेंगे तो क्या होगा, क्योंकि आप हैं बड़े बुद्धिमान। यहाँ पे देखिए कि मैं जब युवा बच्चों को देखता हूँ इतना खुश हो जाता हूँ, यकीन मानिए कि कुछ भाई पढ़ाते पढ़ाते मुझमें तो कुछ बुद्धिमत्ता आ गई कि नहीं, आपको देखते देखते यकीन मानिए आप जैसा बुद्धिमान कोई है नहीं, लेकिन जब बुद्धिमान है तो ऐसे बुद्धिमत्ता से काम क्यों नहीं करते? बुद्धिमत्ता से काम कैसे करेंगे? स्टोरी बनाकर पढ़ेंगे ऐसे अड़तीसवां संविधान सो रेड पेन लाल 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 लाल, एक बार देखा फिर फिसल जा रहा है, फिर उनतालीसवां संविधान फैक्ट है या एन आइडिया है? An idea can change the life. और नजरिया बदलेगा तो नजारे। क्या बदलना है, हैं?
नजरिया बदला है कि नज़ारे बदलना है? अब देखिए, फिर आप कहेंगे हमें कोई भी संविधान चौबीस पच्चीस, चौबीस पच्चीस कहाँ से मामला आता है? चौबीस पच्चीस के बाद कहाँ से आती है? क्योंकि फिर वही मामला 1967, 1967 के बाद से ऐसा समय नहीं रहा जब बहुत प्रभावशाली प्रधानमंत्री हो। इंदिरा गांधी का दो फेज था, एक समय जब कमजोर रूप में थी 67, और 67 में ही हेनरी गोलकनाथ का निर्णय, और उसके बाद गोलकनाथ ने जैसे ही कहा कि अब सरकार संपत्ति अधिकारों को छू भी नहीं सकती, सरकार संपत्ति के अधिकारों के साथ तनिक छेड़छाड़ नहीं कर सकती, तो इंदिरा गांधी को समाजवादी होना था, बैंकों का राष्ट्रीयकरण करना था, कांग्रेस पार्टी डिवाइड हो गई थी और इसलिए कांग्रेस में दो धड़े हो गए थे, Congress I, Congress R, Congress R और Congress sorry Congress R and Congress O. बाद में जो आर था वो आई हुआ। ऑर्गेनाइजेशन एंड रिक्विजिशन, ये भी फैक्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। केवल केवल पॉलिटी भी पढ़ना है और मैं स्रोत और क्वेश्चन के एग्जाम्पल आपको बता दूंगा। तो जब कांग्रेस पार्टी डिवाइड हुई थी तब उस समय पहली बार इंदिरा गांधी के सामने चैलेंज था कि गोलकनाथ के निर्णय को बदला कैसे जाए। गोलकनाथ के निर्णय को बदलने का पहला तरीका आया था चौबीस संविधान संशोधन, यानी गोलकनाथ डिसीजन नहीं होता, चौबीसवां संविधान संशोधन नहीं होता। और चूंकि न्यायपालिका ने कह दिया था भाग तीन को छूना मना है, अच्छा न्यायपालिका कोई बात कहती है, सलाह नहीं देती, निर्णय देती है। न्यायपालिका और बाकी कमीशन बेसिक फर्क है कि न्यायपालिका के निर्णय बाध्यकारी है। न्यायपालिका ने कह दिया कि नहीं करना है तो नहीं करना है। तो इंदिरा गांधी उस समय के विधि मंत्री एच आर गोखले से मिली। इंदिरा गांधी ने कहा कि सर ये बताओ, ये कह रहा है कि फंडामेंटल राइट नहीं छूना है। गोखले ने कहा मैडम कुछ और छुएंगे। इंदिरा इंदिरा गांधी इंदिरा गांधी बड़े हैरत पड़ गए, उनका और छुएंगे मतलब? उन्होंने कहा अरे कमाल की बात मैडम, आप कहते हैं चिंता की बात नहीं, हम जुगाड़ कर लेंगे। भाग तीन नहीं छूना है, तीन सौ अड़सठ छूना है। इंदिरा गांधी ने कहा oh my God what an idea, तीन सौ अड़सठ छूना है। इसलिए तीन सौ अड़सठ में संविधान पहला चेंज चौबीस में संविधान संशोधन से आता है। और पच्चीसवां उसके बाद अगली कड़ी थी। पच्चीसवां में इंदिरा गांधी ने कहा गोखले साहब आप एक काम करिए, अब मैं समाजवादी बनना चाहता हूँ, ऐसा कोई संविधान संशोधन लाइए। उनका मैडम एक ही तरीका है, समाजवादी बनना है, निदेशक तत्वों को हावी करिए। तो उनसे पूछा गया निदेशक तत्वों को हावी कैसे करें, तो उन्होंने समाधान बता दिया, फंडामेंटल राइट्स को नीचे करिए। इसलिए और प्रीवी पर्स की कहानी छब्बीसवें से खत्म, छब्बीसवें से खत्म। और उसके बाद इंदिरा गांधी ने कहा कि अब बाकायदा मूल अधिकारों को सीमित किया जाएगा निदेशक तत्व को लागू कराने के लिए। और इसी पच्चीसवें से कंपनसेशन शब्द आर्टिकल 31 से हटा दिया गया, यानी संपत्ति के अधिकारों की इतनी पिटाई हुई जितनी हंगामा में राजपाल यादव की हुई थी। ये क्यों हुआ? 25 42। अब देखिए बयालीसवां संविधान संशोधन के संविधान कोई पार्ट आप देखिए, एग्जाम्पल मैं बता दूं, संविधान कोई पार्ट आप देखिए उसमें बयालीसवें संविधान संशोधन से टच न हुआ हो, हो ही नहीं सकता। ये इंदिरा गांधी और न्यायपालिका के बीच फाइनल जंग थी। और इसी फाइनल जंग में एक और तथ्य आ जाता है, स्वर्ण सिंह कमेटी स्थापित की गई। अब स्वर्ण सिंह कमेटी इंफॉर्मेशन नहीं है, ये इंदिरा गांधी न्यायपालिका के बीच में एक लगातार जब संघर्ष था तो स्वर्ण सिंह कमेटी बनी और स्वर्ण सिंह कमेटी से कहा गया कि अब ऐसा है कि हमें संविधान संशोधन करना है। इसी के पहले 1973 केसवन जजमेंट आ चुका था। फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट का मतलब है 1976 आपातकाल, राष्ट्रीय आपातकाल। तो इंदिरा गांधी ने कहा कि बस एक कदम हमें आगे बढ़ना है, मैं तो न्यायपालिका को बिल्कुल दबा के रख दूंगी, और इसलिए फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट उन्होंने लाया। और संविधान का शायद ही कोई ऐसा भाग हो जिसको संशोधन न किया। निदेशक तत्व में प्रियम्बल, मूल अधिकार, राष्ट्रपति की शक्तियां, संसद की शक्तियां, आपातकाल, न्यायपालिका, और कैसे आपको अलग अलग समय पे, और एक बात अब देखिए कैसे कॉन्टेक्स्ट हिसाब से चीजें बदल जाती हैं। बयालीसवां संविधान संशोधन इंदिरा गांधी ने लाया था, और ये बयालीसवां संविधान संशोधन जब लाया गया था इसका मतलब है वो गैर कांग्रेसी कांग्रेसी सरकार थी। आज के टाइम बीजेपी है, तो बीजेपी इंदिरा गांधी की आपातकाल के गैर लोकतांत्रिक चरित्र को बार बार उजागर करना चाहती है। इसी पेपर का ट्रेंड अब देखिए, बयालीसवें संविधान संशोधन सवाल 2014 के बाद पूछा गया पीटी में। 2014 के पहले शायद ही आईएएस में कोई सवाल आपको मिल जाए जो बयालीसवें संविधान संशोधन से हो। तो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से इसलिए बार बार सवाल आपको मिलेगा। और फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट में कुछ अच्छी बातें भी थी, जैसे मूल कर्तव्य का अध्याय गया, उस समय बड़ी आलोचना हुई थी, आज ही है। कैट पहली बार भारत में 323 ए। अब देखिए अगर मान लीजिए कोई आर्टिकल हमें पढ़ना है, इसलिए नहीं कि वो आर्टिकल है, इसलिए कि उसमें कोई बहुत महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट है, तब आपको पढ़ना पड़ता है। इसे वहां से कैट का विचार आया। बयालीसवें संविधान संशोधन से एक बात और आई थी जो आपको पीटी में पूछा गया था। इंदिरा गांधी ने तो यहाँ तक करवा दिया था, क्योंकि इंदिरा गांधी का चुनाव रद्द किया था इलाहाबाद हाई कोर्ट ने। इंदिरा गांधी का चुनाव रद्द हुआ था ठीक वैसे जैसे भी एक पुडुचेरी के सांसद का चुनाव रद्द हुआ। जनप्रतिनिधित्व अधिनियम 1951, 51 50 दोनों अलग अलग हैं। और जब इंदिरा गांधी का चुनाव रद्द हुआ था तो जनप्रतिनिधित्व अधिनियम तो संसद ने बनाया था। तो सवाल ये था पार्लियामेंट के द्वारा बनाए गए किसी लॉ को क्या उच्च न्यायालय रद्द कर सकता है? ये सवाल पहली बार आया। और उस समय तो इंदिरा गांधी के चुनाव को रद्द किया गया था, इसलिए इंदिरा गांधी ने बयालीसवें संविधान संशोधन से कहा कि नहीं, संसद जिस विधि का निर्माण कर लेगी उसे कभी उसे कभी भी उच्च न्यायालय रद्द नहीं कर सकता। बाद में चौवालीसवें संविधान संशोधन से हटाया गया। अब ये नहीं है। आज की डेट में हमारे यहाँ ये है कि संसदीय विधियों का पुनरावलोकन उच्च न्यायालय भी करेगा। बयालीसवें संविधान संशोधन से थोड़ा मामला गड़बड़ हुआ था। हमने पेयर में क्यों बताया? बयालीसवें संविधान संशोधन की आधी बात को रद्द कर दिया था चौवालीसवें से, आधी बात रद्द कर दिया था। संसद कार्यकाल पांच से छह साल बढ़ाकर कब कर दिया गया था? बयालीसवें संविधान संशोधन से। बड़ी बात थी। यही बयालीसवें संविधान संशोधन था, तब से निश्चित कर दिया गया कि लोकसभा का परिसीमन वर्ष 2000 के बाद ही होगा। बयालीसवां बयालीसवां संविधान संशोधन जो बाद में फिर चेंज किया गया। अब 2026 के बाद उसके बयालीसवां के जस्ट अपोजिट 84 है। 84 संविधान संशोधन से कहा गया कि अब लोकसभा का अगला परिसीमन किस जनगणना के बाद होगा? 2026। कहने का मतलब है कि हमारे पास इंफॉर्मेशन इतना ज़्यादा है कि इंफॉर्मेशन पर जैसे आप गए आप पूरी पढ़ाई को अस्त व्यस्त कर लेंगे। मैं बार बार ही बच्चों को समझाता हूँ कि आपकी उम्र बड़ी है, आप रट नहीं सकते चीज़ों को, आप समझ सकते हैं, कहानी की तरह पढ़िए तो आप आसान होता चला जाएगा, उत्साही रहेंगे। नहीं तो आपको ऐसा लगेगा इतना फैक्ट आपके सामने आ जाएगा, पढ़ने के बाद सब कुछ लगेगा कि यार यहाँ से पढ़ रहे हैं वहाँ से निकल जा रहा है, फैक्ट डिलीट होगा। तो एक एग्जाम्पल है, बयालीसवां, चौवालीसवां, बावनवा, एक बावनवा में से पिछली बार पीटी सवाल कहाँ है? एंटी डिफेक्शन एक्ट से। हमने आपको बता दिया कि आज की डेट में ये बात है कि संसद के द्वारा बनाई गई विधि की विधि को उच्च न्यायालय भी निरस्त कर सकता है। ये बात चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा रिस्टोर की गई थी। चौवालीसवें संविधान संशोधन से पहली बार भारत में, भारतीय संविधान में मंत्रिमंडल शब्द का प्रयोग कहाँ से हुआ? चौवालीसवें से। आने वाले समय में कभी भी राष्ट्रीय आपातकाल का प्रयोग किया जाएगा तो किसकी सलाह ली जाएगी? मंत्रिमंडल की लिखित सलाह चौवालीसवें से। पहली बार ये कह दिया गया कि अनु तीन सौ बावन राष्ट्रीय आपातकाल, तीन सौ छप्पन, इन सबका न्यायिक पुनरावलोकन होगा चौवालीसवें से। अड़तीसवें की आधी बात को रद्द की गई चौवालीसवें से। अध्यादेश भी न्यायिक पुनरावलोकन के दायरे में रहेगा, जो अड़तीसवें से हटाया गया था उसे चौवालीसवें में जोड़ दिया गया। इस चीज़ों को जोड़ के पढ़िए, कहानी के द्वारा पढ़िए, इन्फॉर्मेशन के बजाय कॉन्सेप्ट बिल्डिंग हमेशा करिए, उसके इर्द गिर्द इन्फॉर्मेशन देखते रहिए, आधा काम तो ऐसे आसान हो जाएगा। एक एक हमने एग्जाम्पल बताया, पहला इन्फॉर्मेशन यहाँ लेना है, उसके बाद दूसरी बात बता दें कुछ और इन्फॉर्मेशन कहाँ है और क्या पढ़ना है, कहाँ आप ध्यान रख सकते हैं। अब भाई संविधान तो हमारा बहुत बड़ा है, संविधान से मैं पूछूं कि संविधान के मूल पांच आदर्श आप बताइए, तो जब पांच आदर्श इतने फंडामेंटल हैं, सवाल वहां से निश्चित तौर पर आएगा। संविधान हमने पढ़ लिया, मैं कहूंगा इसकी पांच संस्थाएं बता दीजिए आप, फाइव मेजर इंस्टीट्यूशन। इसका मतलब ये नहीं छूटना चाहिए, बाकी कुछ छूट सकता है। भाई पूरे संविधान में भाई क्या पढ़ें, यही तो पढ़ने का तरीका है कि हम कैसे प्रिसाइसली अटैक करें। तो पांच आदर्श में पहला है लोकतांत्रिक गणतांत्रिक, पहला। अभी लोकतांत्रिक गणतांत्रिक आपको चीज कहाँ मिलती है? फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, प्रस्तावना। भाई लोकतंत्र में पहला आदर्श होता है, दूसरी संस्थाएं होती हैं। जब एक एक शब्द का हमने प्रयोग कर दिया कि भारतीय संविधान का पहला एसेंस है लोकतांत्रिक गणतांत्रिक, तो इसका मतलब है कि फिर इसमें सारी बातें शामिल हो गई। लोकतांत्रिक गणतांत्रिक में फंडामेंटल राइट, प्रस्तावना, निदेशक तत्व। दूसरी बहुत बड़ी बात है सेकुलरिज्म। हमेशा सवाल अभी थोड़ा सा गड़बड़ किया हुआ पीटी में, जब से बीजेपी की सरकार है सेकुलरिज्म पे सवाल नहीं पूछा जा रहा है। अभी पेपर का ट्रेंड अब देखिए, 2014 के पहले के सवाल उठा के देखिए हमेशा। अब सेकुलरिज्म केस आएगा तो एस आर बोम्मई को आपको याद रखना ही पड़ेगा। अब लोकतांत्रिक गणतांत्रिक पे अभी आए धर्मांतरण। धर्मांतरण का मुद्दा बार बार उच्चतम न्यायालय इस पर संज्ञान ले रहा है, इस वजह से हो सकता है कि अनुच्छेद 25 इंपॉर्टेंट हो जाए आपके लिए। बार जो बातें, यही तो करंट अफेयर का मामला है। नहीं तो आप कहेंगे फंडामेंटल राइट में भी मैं तीन फंडामेंटल राइट का नाम बताना चाहूँ, उसमें भी चूज कर लेंगे, 14, 19, 21 और 32। ये चार नहीं, प्रीवियस के सारे सवाल आप देख लीजिए। फंडामेंटल राइट में कहाँ कहाँ मेंस और पीटी में 14 कभी नहीं छूटना चाहिए। मैं मैं सवाल आपको बताऊंगा, सवाल के एग्जाम्पल आपको बताऊंगा। 14, 19, 21, 32, चार जितनी बार पढ़ सकते हो, जितना विस्तार कर सकते हो उतना करिए, बाकी एक नज़र। पीटी में कोई चीज छोड़ते नहीं, कुछ कुछ एक नज़र। आप कई बार इतने आप लोग होशियार हैं, कई मामले में सब करते हैं, कुछ कुछ लोगों को एक ही नज़र देखते हैं, कई लोगों को मतलब टेक्स्ट बुक को, एनसीईआरटी को, यही तो पढ़ते। अरे मेरे दोस्तों, जो जीवन में अप्लाई करते हैं उसको पढ़ाई में अप्लाई क्यों नहीं करते? भले आपको ये इसका मतलब कैसे प्रोफेशनल फंडामेंटल फंडा सारे इकट्ठे पढ़े जा रहे हैं, और उसमें गड़बड़ी क्या होती है? अनुच्छेद 15 का 5, 15 का 2, 15 का 3, उसके बाद तो 15 का प्राण निकाल लेगा वो, बाकी के लिए समय ही नहीं है। ऐसे नहीं है, मैं नहीं कह रहा हूं किसी चीज को मत पढ़िए, अरे भाई किसी चीज को पढ़िए तब जब बाकी कॉम्पैक्ट हो गया हो, आपको लगता पॉलिटी पूरा हो गया, इकोनॉमी पूरा हो गया, ये पहले पहले टारगेट 60 का, वो टारगेट पूरा हो जाए तब इतना मामले पर आगे बढ़िए। क्योंकि मैं पीटी की एग्जाम्पल बार बार बताऊंगा, सिंपल सा सवाल आपसे पूछा जाता है, सिंपल एप्लीकेशन बेस, समझ पर आधारित।
वो एकदम ढूँढने वाला सवाल नहीं होगा आईएएस में, जैसे स्टेट में कई बार पूछा था, ये बताओ आज़ादी के बाद भारत का पहला झंडा किसने फहराया? ओह my God, अब सर पर झंडा घूमो यार। पंथ निरपेक्षता, अब पंथ निरपेक्षता की बात है, सर भूमि कैसे याद होना चाहिए, कहाँ कहाँ सेकुलरिज्म है, ये बात याद होनी चाहिए, और कब जोड़ा गया, इतनी सिंपल बात तो आपको पता ही होगी। तीसरी बात, आदर्श में संघवाद, फेडरलिज्म, भारतीय संविधान का जो बहुत बड़ा आदर्श है, याद रखिए फेडरलिज्म, शक्ति का पृथक्करण, और फिर शक्ति का पृथक्करण और उसके बाद बंधुता, फ्रेटर्निटी। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप कोई छठा नहीं बता सकते, आप छठा बता सकते हैं। इसे आप याद रखिए, पीटी का सवाल देख लीजिए, कौन सा ऐसा सवाल है जहां संघवाद सवाल नहीं है। अभी मैं सवाल के एग्जाम्पल बताऊंगा, सवाल कितने प्रकार के होते हैं, इंफॉर्मेटिव, कॉन्सेप्चुअल, कैसे सवाल, अप्लाइड बेस, सवाल के नेचर क्या है। इसलिए आप याद रखिए इन चीज़ों को तो कभी सेपरेशन ऑफ पावर में विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के संबंध, विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका के संबंध आपको हमेशा पूछे जाएंगे। संघवाद न पूछा जाए ऐसा कोई पॉलिटी का सवाल न पीटी का होगा न मेंस का होगा, हमेशा ऐसा पूछा जाएगा। अब सवाल है कौन सी संस्थाएं हमें पढ़नी है। पहला संसद, इंस्टीट्यूशन है। अब पार्लियामेंट के बारे में हम पढ़ रहे हैं तो पार्लियामेंट के बारे में बेसिक जानकारी बिल्कुल होनी चाहिए। संसद क्या है, अब संसद से निकल रहा है मंत्रिपरिषद। पिछली बार सवाल किससे आया? मंत्रिपरिषद से आया कि मंत्रिपरिषद में कौन कौन प्रकार के मंत्री होते हैं। और कितनी बेसिक बात है, मैं भी याद दिलाऊंगा आपको। राष्ट्रपति, राष्ट्रपति, उच्चतम न्यायालय, उच्चतम न्यायालय, और अगला इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया। अगर भारत के पांच मेजर इंस्टीट्यूशन की बात हमें करनी पड़े तो इनको तो आप कतई नहीं छोड़ सकते। हमने सारे संविधान का, ये पांच हमारे बेसिक आदर्श हैं, पांच हमारी बेसिक संस्थाएं हैं। अब सवाल है कि अब, अब अभी सवाल के प्रश्न बताने से पहले फिर पहले लास्ट में दो बात और करेंगे, फिर पूरी पॉल लगभग पूरी पॉलिटी आ जाएगी।
अब एक एग्जाम्पल है कि मंत्रिपरिषद है, संसद है, कैसे इनके बारे में पहले बेसिक इन्फॉर्मेशन रखें। उच्चतम न्यायालय, आप पीटी में देखेंगे कि न्यायालय से अगर दस सवाल पूछे गए हैं, नौ सवाल केवल उच्चतम न्यायालय से हैं। एक आध बार कभी जनपद न्यायालय से पूछ लेता है, एक आध बार कभी हाई कोर्ट से। दस में से नौ सवाल उच्चतम न्यायालय से हैं। पर अच्छा, फंडामेंटल राइट में जब प्रीवियस ईयर के पेपर देखते हैं, इतना शार्प देखने का तरीका होना चाहिए कि फंडामेंटल राइट्स क्या सभी आर्टिकल सवाल पूछ रहा है या कोई विशेष आर्टिकल ले रहा है। ये संस्थाएं हो गई। अब अगर इंफॉर्मेशन पढ़ना चाहते हैं, उच्चतम न्यायालय कुछ महत्वपूर्ण निर्णय क्या पढ़ना है? मैं उच्चतम न्यायालय जब तक उसे कुछ ऐसे डिसीजन जो नौ न्यायाधीशों या उससे बड़े बेंच के द्वारा दिए गए हैं, ये तो कुछ तो ऐसे निर्णय हैं जो नौ न्यायाधीशों के नहीं थे, फिर भी उनका बड़ा महत्व है। फिर भी अगर हम ऐसे निर्णय कुछ उच्च, अगर आप पूरे पढ़ रहे हैं, अब देखिए हमारे यहाँ तो हर हर दिन उच्चतम न्यायालय कोई ना कोई निर्णय दे रहा है। अब सवाल है क्या सारे निर्णय हम पढ़ जाए? पॉसिबल नहीं है। और करंट अफेयर की बात कहाँ आती है? अभी आपने देखा होगा कि कौशल किशोर बनाम भारत संघ के मामले में उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि मंत्रियों के बोलने का अधिकार उतना ही है जितना बाकी नागरिकों का। अभी करंट अफेयर की बात हो गई। इसका मतलब है यहाँ पे आर्टिकल 19 का मुद्दा एक बार आप देख लीजिए। हम अभी बता देंगे कि आर्टिकल 19 ही पढ़ना है तो इन्फॉर्मेटिव सवाल कैसे बनेगा, कॉन्सेप्चुअल कैसे बनेगा। जिसे आप करंट अफेयर कहते हो, सच मानिए वो घटनाक्रम चेंज हो रहा है, बाकी उसमें कोई नई बात नहीं आती। कॉन्सेप्ट पहले अगर व्यवस्थित करके रखिए कि आज क्या क्या निर्णय हम नहीं छोड़ सकते, बाकी छोड़ सकते हैं, क्योंकि बाकी सारे निर्णय पढ़ेंगे तो बाकी चीज़ें कंप्रोमाइज़ करनी पड़ेंगी। तो क्या निर्णय बिल्कुल लैंडमार्क है जिसने भारतीय न्यायपालिका की बिल्कुल चाल चरित्र को बदल के रख दिया। तो अब उसमें ये बात कह सकते हैं, मेनका गांधी केस है तो नहीं, साथ ही न्यायाधीश का है, लेकिन उस समय उच्चतम न्यायालय में न्यायाधीशों की संख्या कुल मिलाकर अठारह थी। उस समय के साथ न्यायाधीश का डिसीजन है। इसलिए अगर कुछ निर्णय आप बिल्कुल पढ़ेंगे जिसको मिस नहीं कर सकते, मेनका गांधीवाद, गोलखनाथवाद, इनके बारे में फिर वही स्टोरी बनाकर गोलखनाथवाद, मेनका गांधीवाद। वैसे प्रीवी पर्स के मामले में कई छोटे छोटे वाद भी है, शंकरी प्रसाद से लेकर बड़े सारे छोटे छोटे वाद आते हैं, लेकिन ये आपके तो बिल्कुल मिस नहीं होना चाहिए। मेनका गांधी केस, गोलखनाथ केस और केशवानंद मिस कर दिया फिर तो मामला ही गड़बड़ हो जाएगा। केशवानंद भारतीवाद। चौथा एस आर बोम्मई केस। अगर एस आर बोम्मई केस आपने मिस किया तो आप समझिए बहुत बड़ी बात मिस कर रहे हैं संघवाद के पूरे ढांचे को। S R Bommai case.
कि हो तो होलोहानवाद, ये है पांच ही न्यायाधीश का, लेकिन वो बड़ा लैंडमार्क है, बड़ा खास किस्म का है कि एस आर बोम्मई की हो तो होलोहान। उसके बाद फिर और कोई आपको याद आ रहा है? मिनर्वा मिल्स ठीक है, मतलब एज it is है। मिनर्वा मिल्स का मतलब कि नौ न्यायाधीशों की बेंच नहीं थी, उतना बड़ा डिसीजन नहीं था जहां से कोई बहुत बड़ा लैंडमार्क चेंज आया हो। मतलब ठीक है, उसने कह दिया कि मूल अधिकार निरपेक्षता एक दूसरे के पूरक है। उसने बयालीसवें संविधान संशोधन की आधी बात को मानी, आधी बात को रिजेक्ट किया। लेकिन इसके अलावा अगर आप कोई बहुत लैंडमार्क डिसीजन बता सकते हो, पुट्टास्वामी सबसे लास्ट में आता है। टीएमए पाई फाउंडेशन ग्यारह न्यायाधीशों के बेंच का डिसीजन है, आर्टिकल थर्टी से संबंधित है। ग्यारह न्यायाधीशों के बेंच का डिसीजन है पीएमए पाई फाउंडेशन, आर्टिकल थर्टी से है। टीएमए पाई फाउंडेशन बड़ा ही लैंडमार्क है। जैसे धर्मांतरण का मुद्दा बार बार आया है तो उसमें स्टेनिस्लास केस इंपॉर्टेंट हो जाएगा। स्टेनिस्लास जो 68 का डिसीजन है, स्टेनिस्लास वाद, तो पुराना वाद भी इंपॉर्टेंट हो जाएगा क्योंकि बार बार धर्मांतरण का मुद्दा वर्तमान में आ रहा है। तो कई चीज़ें होती है पहले की है, लाइमलाइट में आएंगे क्योंकि मुद्दा इसमें वर्तमान का है। इसमें टीएमए पाई फाउंडेशन और, और 1993 में 1993 में जजमेंट था एडवोकेट्स ऑन रिकॉर्ड, जिससे कोलिजियम का मामला आता है, ये भी नौ न्यायाधीशों की बेंच थी, जिसे पॉपुलर तरीके से जजेट सेकेंड केस भी कहा जाता है। यहाँ लिख दें advocate on record versus Union of India, जिसे पॉपुलर तरीके से जजेट सेकेंड केस भी कहा जाता है। जैसे इंदिरा साहनीवाद को मंडल केस के नाम से जाना जाता है। ये 1990, 1993 का डिसीजन है। 98 में फिर दोहराया गया। अगला इंदिरा साहनीवाद आरक्षण से संबंधित, जिसका भी उल्लेख बार बार फिर नाम लिया गया, जिसको मंडलवाद के रूप में लो, ये सारे नौ जजों के डिसीजन है। तो आप याद रखिए, अगर पॉलिटी पढ़ रहे हैं तो ऐसे केस को एक बार आपका नजर होना चाहिए। Advocates on record versus Union of India, जिसे हम जजेस सेकंड केस के रूप में भी जानते हैं, इंदिरा साहनीवाद, यह आया था 1992 में।
अच्छा, कुछ डिसीजन ऐसे होते हैं जो सामाजिक रूप में बड़े इंपॉर्टेंट हैं, जैसे कि विशाखा केस। विशाखा केस से पहली बार कहा गया था कि महिलाओं का यौन शोषण का अधिकार भी जीवन का अधिकार का हनन है। तो बेंच बड़ी नहीं थी, लेकिन कुछ ऐसी बात कही गई जो बड़ी फंडामेंटल थी। जैसे अभी उत्तराखंड में आपने देखा होगा कि आ, हल्द्वानी में कुछ लोगों को हटाने की बात थी, तो ओल्गा टेलिस केस में 1985 में उच्चतम न्यायालय का डिसीजन है कि जीवन का अधिकार एक मूल अधिकार है और किसी पटरी पर रहने वाले लोगों की आजीविका छीन नहीं जा सकती, तो जब तक उनका ऑल्टरनेटिव प्रबंध न किया जाए उन्हें अवैध तरीके से हटाया भी नहीं जा सकता। तो ये डिसीजन क्यों इंपॉर्टेंट बने कि वर्तमान में चीज़ें चल रही हैं। कहने का मतलब कई ऐसे मामले हैं जो नौ न्यायाधीशों के नहीं हैं, फिर भी अलग अलग कारणों से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। स्टेनिस्लासवाद, धर्मांतरण का इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो कहने का मतलब है इन चीज़ों को पिक कर सकते हैं, बाकी को छोड़ दीजिए, क्योंकि ये हर पॉइंट हमें सीखना है क्या इंपॉर्टेंट है, क्या प्राइमरी है, क्या सेकेंडरी है, और किस बात को हम निगलेक्ट करें, किस बात को हम बिल्कुल निगलेक्ट नहीं कर सकते। लास्ट लास्ट में क्या पढ़ना चाहिए, लास्ट में आपको बता दें, और हम याद भी करने का तरीका आपको बता दें। इसे बहुत बेस, बेसिक सी बात है। फिर प्रश्न आपको बताएंगे। मान लीजिए आपको प्रस्तावना है, प्रस्तावना के पूछ दिया गया, प्रस्तावना में लिखे शब्दों के क्रम बताइए, कैसे बताएंगे? अब रटे जा रहे हैं, रटे जा रहे हैं, ऐसे नहीं। जे जस्टिस जवाहरलाल नेहरू एडविना से मिलने गए, J for justice, J for Jawahar, L for Lal, Jawaharlal, L for liberty, E for Edwina, F for fraternity. इसी क्रम में पूरी प्रस्तावना है। कपड़े पहनने में इतने आप इतने स्मार्ट दिखने में लग रहे हो, कपड़ा इतना अच्छा अच्छा पहन रहे हो, इसको पढ़ाई में कब यूज करोगे? आप कह दो यूज कर रहे हैं, ऐसे डिफेंसिव क्यों होते हो? हाँ कर रहे हैं, ऐसे नहीं करें तो भी, क्योंकि एक बात याद रखिए, उत्साह बना रहना बहुत जरूरी है दोस्तों। आशा नहीं तो कुछ भी। इसे क्या होनी चाहिए? पहला टेस्ट में जब एक बात, टेस्ट में जब भी अपीयर हो, टेस्ट में गलत हो जाए तो आप सोचिए ये सवाल आएगा ही नहीं। हाँ, उल्टा हमारे साथ होता है, टेस्ट पेपर में गए खराब हो गया, ओ my God क्या पढ़ना। कई बच्चे आते हैं, सर मेरा टेस्ट बहुत गलत हो रहा है, हम बैठ जाओ पहले, हम क्या अब बताओ क्या हो रहा है, कहा बहुत गलत हो रहा है, मैं कोई सवाल नहीं आएगा, आराम से जाओ घर। एक बात याद रखिए दोस्तों, मैं फिर कह रहा हूँ, उत्साह नहीं टूटना चाहिए। कौटिल्य ने कहा है कि राजा का सबसे बड़ा गुण है उत्साही होना। अब अपने किसी दोस्त से मिलिए और पीटी आ रहा है कि क्या पढ़ाई, बहुत खराब है भाई साहब।
लो, पहले से खराब हालत कर रखा है तो एग्जाम तो खराब कर ही देगा। एग्जाम से डरेंगे या डरा देंगे, ये ये बात हुई है दोस्तों। नजरिया बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं मजाक में नहीं कर रहा हूँ। जो डर गया, अब क्या क्या याद रखेंगे? कुछ कुछ बड़ी फंडामेंटल चीजें हैं जिसको आप बिल्कुल मिस नहीं कर सकते, एक नजर उस पर होनी चाहिए। स्वर्ण सिंह समिति याद रखिए, कई बार हम इंफॉर्मेशन देखते हैं और ये सब जो करंट अफेयर की माया थोड़ा दूर रखिए, नहीं अफेयर होगा नहीं दोस्तों, करंट बड़ी माया है कि आप अभी मतलब क्या पढ़ना है, अफेयर कर लीजिएगा उसके बाद समय मिले तो क्या पढ़ना है, बस इस छोटी छोटी इंफॉर्मेशन मिस करते हैं भाई। स्वर्ण सिंह समिति, वैसे थोड़ा सा कांग्रेस की सरकार नहीं है तो पूछा जाएगा नहीं पूछा जाएगा, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। बयालीसवें संविधान संशोधन में 90 परसेंट चीजें स्वर्ण सिंह की हैं। स्वर्ण सिंह इंदिरा गांधी की सरकार के मंत्री थे, इंदिरा गांधी के बड़े खास थे। तो इंदिरा गांधी नाइनटीन जब सेवेंटी वन में बड़ी पावरफुल हुई, उसके बाद जब ये आपातकाल लगने की बात आई तो इंदिरा गांधी ने कहा जरा स्वर्ण सिंह जी संविधान को इधर से देखो, जरा संविधान में चेंज करने की आवश्यकता है। उन्होंने कहा मैडम डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान बनाए थे, इतनी जल्दी चेंज करने की आवश्यकता है? उन्होंने कहा नहीं मुझे लग रहा है कुछ गड़बड़ा रहा है मामला। और स्वर्ण सिंह समिति बैठे, इनसे तो ये तक पूछा गया था कि बताइए संसदीय शासन रखा जाए या अध्यक्षीय अपना लिया जाए, ये तक पूछा गया था इनसे। तो ये पहला मामला था जबकि हमारे संविधान में तीन सौ अड़सठ है, संविधान संशोधन की शक्ति संसद के पास है, तीन सौ अड़सठ है, तो अलग से कमेटी बनाने की क्या जरूरत है, इन ऐसी कमेटीज बनी। दूसरा, संघ राज्य के संबंध में एक आयोग जो नहीं मिस हो सकता, रंजीत सिंह। अब देखिए इसमें क्या है, आप देख रहे हैं governor R N Ravi Tamil Nadu governor. अब तमिलनाडु गवर्नर रोज खचपुच कर रहे हैं किस बात पे, अनुच्छेद 200 पे। तो एक बार आइए आइए स्टूडेंट पॉलिटिकल जरा देखिए यार अनुच्छेद 200 के बारे में सरकारी कमीशन ने क्या कहा है। कमीशन की रिपोर्ट नहीं, कमीशन की पूरी रिपोर्ट 288 पॉइंट में है। ये ये, ये यहाँ सीमा तय कर लेंगे, वो चीजें देखेंगे। देखिए कुछ रेफरेंस होता है, कुछ टेक्स्ट होता है। रेफरेंस का मतलब एक बार देखा बंद, ठीक है, अच्छा ये सरकारी कमीशन के बारे में कहा, तो आपका ध्यान हमेशा होना चाहिए कि हो सकता है एग्जामिनर, क्योंकि देखिए राजनीतिक विवादों से सवाल एग्जामिनर बिल्कुल नहीं पूछता। हमारा मतलब ये नहीं कि एन रवि ने क्या कहा, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने क्या कहा, यार संविधान का मामला क्या, अनुच्छेद दो सौ क्या है, दो सौ एक क्या है, गवर्नर किसी चीज़ को कितने दिन तक रिजर्व कर सकता है, क्या कोई समय सीमा है, और अगर ये रिजर्व करने की शक्ति अनुच्छेद दो सौ है, पहली घटना जरूर याद होनी चाहिए आपको। पहली बार कब रिजर्व किया गया था, पीटी का पूछा गया सवाल है।
पहली बार जो आपका 200 में जब गवर्नर ने पावर अपनाई थी, सवाल जो पहली बार कोई घटे, चाहे पहला हमारा इलेक्शन कमिश्नर हो, चाहे पहली बार कोई आयोग हो, तो एक बार उस पर नजर डाल लीजिए। एग्जामिनर का ध्यान या तो पहला पर होगा या वर्तमान पर। अगर उस बीच में बहुत कोई बड़ी घटना हो गई ठीक है, नहीं तो फिर पीछे। तो अगर स्वर्ण सिंह कमेटी देखिए तो बेसिक बातें, जैसे कि अगर रंजीत सिंह सरकारी कमीशन देख रहे हैं, सारे पॉइंट नहीं, फंडामेंटल पॉइंट देख लिया, बाकी पीछे कर दिया। क्योंकि 288 पॉइंट सारे याद करेंगे तो केवल पॉलिटी के बजाय तो सरकारी कमीशन रिपोर्ट याद करते रह जाएंगे, वो नहीं करना है। फिर उसके बाद और कौन सा कमीशन है? वेंकट चलैया कमीशन 2000 में बना। वेंकट चल जस्टिस वेंकट चलैया थे। ये इन्फॉर्मेशन कई बार तो मेंबर के भी नाम आपको याद होनी चाहिए। भाई बहुत बड़ी बड़ी घटनाएं हैं, संविधान में दो ही चार बार हुई हैं, इतनी बड़ी बड़ी घटनाएं तो आपको याद होना चाहिए। और वेंकट चलैया कमीशन का मतलब था national commission for reviewing of the working of constitution. अब याद करने का क्या तरीका है? एनसीआर, आप कहाँ रहते हैं, एनसीटी में कि एनसीआर में? जो जिला गाजियाबाद से आता है वो कहाँ से आता है? एनसीआर से। एनसीआर, एनसीआर में वर्ल्ड कप हो रहा है, उड़ीसा में वर्ल्ड कप हो रहा है एनसीआर में। National commission for reviewing of the working of the constitution, हर जगह एसोसिएट लर्निंग करिए। कोई तथ्य आपको नहीं याद हो रहा उसको किसी स्टोरी से जोड़ के रखिए, याद हो जाएगा। थोड़ा सा चीज़ों को चेंज कर दीजिए। ये वेंकटचलैया कमीशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और वेंकटचलैया कमीशन ने फिर वही काम लिया जो कभी स्वर्ण सिंह कमेटी ने लिया था। बता अवसरते सरकार अटल बिहारी वाजपेयी की थी, 2000 बना। अटल बिहारी वाजपेयी ने कहा कि इसमें संविधान में फिर चेंज होना चाहिए, बल्कि उसमें राष्ट्रपति के आर नारायणन थे, तो उन्होंने कह दिया कि अरे संविधान में ही चेंज करने की बात करोगे, अपने व्यवहार में भी चेंज करोगे। बड़ा विवाद हुआ था इस बात पे। तो एक बार देख लीजिए आखिर में उसने कहा क्या था। और कुछ चीज़ें जो आज लागू हो गई, जैसे कि हमारे यहाँ मंत्रिपरिषद का आकार, वेंकटचलैया कमीशन ने कहा था, बस कमीशन ने कहा था कि मंत्रिपरिषद का आकार 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यानी लोकसभा की कुल सदस्य संख्या के 10% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, लेकिन उन्होंने 15% अपना लिया। दिल्ली एकमात्र ऐसा क्षेत्र है जहां ये संख्या केवल 10 है। इसका मतलब कई जगह हम ऐसे कमीशन का रेफरेंस ले सकते हैं। अच्छा क्या कहा, बेसिक बातें क्या है, ये कमीशन आ गया। एक और बचेगा, और कौन सा आएगा? पुंछी कमीशन, जो संघराज पे सबसे इंपॉर्टेंट है, लास्ट में है। पुंछी कमीशन का नाम बार बार आता है, मदन मोहन पुंछी, पुंछी आयोग। इतनी बातों के बारे में देख लीजिए। अब देखिए सरकारी कमीशन के अलावा कई और ऐसे कमीशन थे जो राज्यों ने बताए थे कि जैसे कि पह, पहला का आयोग था कि राजमन्नार कमीशन, जानबूझ कर हमने उसको स्किप किया। ये नज़र देख लीजिए, मतलब एक नाम तो कहीं कहीं मिल ही जाता है। इसका मतलब इतनी बात लगभग हमारे साथ हो गई, क्या क्या एरिया हमें पढ़ना है, अब कैसे पढ़ना है, क्या स्रोत है, उसके पहले एक दो साल सवाल लिखिए आप। अभी जो क्वेश्चन पेपर आपको दिया गया है तो मैं सवाल तीन किस्म बताना चाहता हूँ। सवाल पूछा कैसे जाता है, नेचर क्या है, यानी पहला पार्ट हमारा पूरा हो गया, क्या पढ़ना है, पहला पार्ट हमारा पूरा हो गया, हमने यहाँ शुरू किया था, अभी मिल जाएगा, अभी मैं बोल दूंगा मिल जाएगा, पेपर आप लेके ही जाएंगे। अच्छा याद रखिए, लास्ट में कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट लेके ना जाए तो ऐसा लगता है यार एक। तो पहला हमने बताया क्या पढ़ना है, संविधान, फिर क्या पढ़ना है, संस्थाएं हैं, आदर्श हैं, महत्वपूर्ण निर्णय है, फिर महत्वपूर्ण आयोग है। और चौथा भी तरीका है कि आप कुछ महत्वपूर्ण आर्टिकल को भी चूज कर सकते हैं, ये आप, आप तरीका अपना लीजिए। लेकिन जब भी किसी चीज़ को पढ़िए महत्वपूर्ण तरीके से, चीज़ों को एसोसिएट करके, इसे ऐसे मत याद करिए अनुसूची का नाम पहली, दूसरी, तीसरी, उसको हम संदर्भ बता दें कैसे आप अनुसूची याद कर सकते हैं। जैसे अगर पूरा भारत देखना हो, किस अनुसूची के दर्शन किया जाए, अगर आईएएस बनने के बाद भारत दर्शन करना है, किस अनुसूची को पर्याप्त होगा देखना, पहली अनुसूची, पहली अनुसूची। दूसरी बात है, आईएएस बनने के बाद कुछ पद मिलेगा तो पैसा वैसा चाहिए कि नहीं, किस अनुसूची को देखना पड़ेगा क्या? एक बात याद रखिए, हमारा संविधान बड़ा अच्छा है। पहले कहते था भैया देख लो इतना रुपया मिलेगा, मन हो तो शपथ लेना। पहले पैसे की बात की जाती है, तीसरे में शपथ की। लेकिन आपके वेतन भत्ते की बात वहां नहीं, आईएएस अधिकारियों के वेतन भत्ते की बात नहीं है, राष्ट्रपति की है, राष्ट्रपति की है, उपराष्ट्रपति की है, उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश की है, ऐसे ऐसे लोगों के वेतन भत्तों की बात वहां पे है दूसरी अनुसूची में। तीसरी में शपथ, इन्हें शपथ लेके जाना है। आज क्या शपथ लेके जाना है? फाड़ दूंगा। क्या शपथ लेके जाना है? पेपर से डरूंगा पढ़ के, भाई शपथ भी लेना है। अच्छा शपथ लेना दूसरी बात। सवाल है हमारा संविधान एकात्मक है संघात्मक? तो भैया ये बताओ संसद कानून पूरे देश में चलेगा या किसी एक क्षेत्र में रहेगा? तो तमिलनाडु का कोई रिप्रेजेंटेशन दिल्ली में तो होना चाहिए, कहाँ दिखेगा? किस अनुसूची में जाऊं मैं? चौथी में, चौथी में जाऊं। और एक याद रखिए, देखो भारत कितना विशाल देश है। कई बार मैं छत्तीसगढ़ गया, झींगा लाला हो रहा था पूरे जंगलों में, मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा कौन सा नृत्य? छाऊ नृत्य। मैंने कहा ओ my God. हमने कहा आपको अधिकार कहाँ से मिला हुआ है? कहा पांचवी अनुसूची। मैं अभी गया था, देखिए मैं पॉलिटी का स्टूडेंट हूँ, आईआर का, जहाँ मैं देखता हूँ मुझे मुझे सारी जगह पॉलिटी दिखती है, पता नहीं ये खराबी भी होती है स्टूडेंट की।
इसे अब नजरिया ही वैसा फिट हो गया है। अभी मैं गया था वहाँ पे गुज, गुजरात गिर फॉरेस्ट, तो गिर फॉरेस्ट में क्या मैं कि पूरे गुजरात के बीचों बीच गिर फॉरेस्ट में देखा पूरा आदिवासियों की बस्ती। मैं गाइड से पूछा, मैंने कि ये कौन लोग रहते हैं? उनका आदिवासी, चूंकि गाइड तो पढ़ा लिखा आदमी बहुत नहीं होता, उसने कहा सर, हमने कहा कैसे रहते हैं ये? कहा सर राजा राजा महाराजा ने उनको कह दिया था कि आप यहीं रहोगे। पांचवी अनुसूची, पांचवी अनुसूची कहती है कि आपको जल जंगल जमीन से हटा नहीं सकते। और दोस्तों नॉर्थ ईस्ट नहीं देखा कुछ नहीं देखा, नागा, कुकी, बोडो और छठी। तो इनको नॉर्थ ईस्ट देखना है कहाँ जाएंगे? छठी में, छठी में। और भारत, ये बताइए दीदी और ताऊ लड़ते क्यों रहते हैं यार? दीदी और ताऊ की लड़ाई देखना तो कहाँ जाना पड़ेगा? यूपीएससी में इंग्लिश क्वालिफाइंग क्यों है मेरे दोस्तों? आठ में, नवी में क्या है? सीक्रेट बात, सीक्रेट। नवी में क्या है? नवी में कुछ ऐसा रख दिया देख नहीं सकते, कि आप नहीं दिखाओगे। आप कहेंगे सर इससे मतलब आपसे? उनका देखो पढ़ाने पढ़ाने आओ यार, ये सब देखने की बात क्या करते हो? अरे मैं कौन सी किताब नोट्स मुझे नहीं दिखाओगे दोस्तों, ये मैं पूछ रहा हूं। याद रखिए, दो नोट्स बनाओ, एक दोस्तों के लिए और एक अपने लिए। जब भी कोई दोस्त आए तो अपने नोट्स को सीक्रेट रखो, किसी शेयर मत करो। नवीन सूची में जो जाएगा उसको न्यायपालिका नहीं देख सकती, लेकिन अगर कोई दल बदल कर जाए तो क्या होगा? और गांव में अभी मैं गया, एक बार मैं गांव में गया तो गांव का नाम देख के लिखा I love, कोई किसी गांव का नाम I love पाली। सचिवालय में कहा ओ my God, केंद्रीय सचिवालय मैंने देखा था, राज्य का सचिवालय देखा, पहली बार किसका सचिवालय देखा? ग्राम सचिवालय, किस अनुसूची से? और अभी एमसीडी का चुनाव हुआ दिल्ली में, झाड़ू ने लीप दिया, मेयर का चुनाव होने वाला है, कौन सी अनुसूची? याद कैसे करेंगे? मजे से या दबाव से? प्रश्न आप लिखिए। एक एग्जाम्पल हमने बताया क्या पढ़ें, अब कैसे पढ़ें और क्या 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 स्रोत लें। पहले प्रश्न आप देखिए, प्रश्न की प्रकृति क्या है तब तो मैं बताऊं। अभी बात तो बात थोड़ा सा बताइए, अब मैं कुछ टास्क दे रहा हूं तो बताइए, हमारे पास इतनी चीज हो गई, कहां से मैं प्रश्न आपको दूं जहां बहुत कंफर्टेबल आप होंगे? बताइए इसमें से कहां से प्रश्न मैं आपसे दूं? क्या आपकी इच्छा पर, क्वेश्चन ऑन डिमांड। किससे, कहां सवाल दूं मैं?
कहाँ संघवाद से कहाँ से दूं? अच्छा, एक बात और भी याद रखिए। अच्छा, इस साल हम आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं, तो संविधान सभा से भी कुछ सवाल पूछे जाने लगभग तय हैं। संविधान सभा से कुछ इन्फॉर्मेशन आपको याद ही रखनी है। बस एक सवाल आप लिखिए, तो मैं कौन सा करूं जल्दी आप बताइए, विवाद हो रहा है। कुछ लोग करें संसद, कुछ लोग करें संघवाद। मैं दोनों से सवाल पूछा दे रहा हूं। पहला संसद से लिखिए, पहला संसद से। और सवाल का नेचर कैसा? सूचनात्मक। सवाल आपके पास तीन किस्म के होते हैं, एक सूचनात्मक, दूसरा है विश्लेषणात्मक कॉन्सेप्चुअल, और तीसरा वर्तमान घटनाक्रम के आधार पे करंट अफेयर बेस। और आईएएस में आप देखेंगे ज़्यादातर सवाल संकल्पनात्मक होते हैं और बड़े बेसिक संकल्पना पर आधारित होते हैं। जैसे संसद पूछ लिया तो ऐसा भी नहीं पूछेगा किसी एक विशेष आर्टिकल की बात करेगा सेवेंटी नाइन एटी, ऐसा नहीं पूछेगा वो। इसका सबसे बड़ा प्रमाण क्या है? प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, एक ही प्रमाण है उसका। मैं आपको बता सकता हूँ किस साल किस सवाल पूछे गए, कहाँ नेचर है। तो पहला मैं सवाल लिखिए, सूचनात्मक सवाल लिखिए। पहला संसद से पहला सवाल इन्फॉर्मेटिव, मैं आपसे एक इन्फॉर्मेशन की मांग करूंगा और फिर कॉन्सेप्चुअल पर आऊंगा, या अपोजिट भी कर सकते हैं, पहले कॉन्सेप्ट पे चले या इन्फॉर्मेशन पे चले। इन्फॉर्मेशन पहले आपको थोड़ा सहज बनाते हैं पहले, फिर कॉन्सेप्चुअल। लिख लीजिए सवाल लिखिए। क्षेत्रातीत विधि का अभिप्राय है, क्षेत्रातीत विधि, क्षेत्रातीत विधि का अभिप्राय है, पॉइंट नंबर एक, ऑप्शन नंबर एक, संसद के द्वारा भारत में विधि निर्माण की शक्ति, संसद के द्वारा भारत में विधि निर्माण की शक्ति। पॉइंट नंबर बी, राज्यों के द्वारा, राज्यों के द्वारा अपने भूभाग से बाहर विधि निर्माण करने का अधिकार, राज्यों के द्वारा अपने भूभाग से बाहर विधि निर्माण करने का अधिकार, राज्यों के द्वारा अपने भूभाग से बाहर विधि निर्माण करने का अधिकार। ऑप्शन सी, संसद के द्वारा, संसद के द्वारा भारत के बाहर निवास करने वाले लोगों के लिए विधि का निर्माण, संसद के द्वारा भारत के बाहर निवास करने वाले, भारत के बाहर निवास करने वाले लोगों के लिए विधि निर्माण का अधिकार। और ऑप्शन डी, भारत के समुद्री क्षेत्र में, भारत के समुद्री क्षेत्र में संसद की विस्तारित शक्ति, भारत के समुद्री क्षेत्र में संसद की विस्तारित शक्ति। अच्छा, हो सकता है ऑप्शन क्या होगा, क्या होगा ऑप्शन? ए होगा। जब ए क्या है, बाद में ए, ए होगा, ए मैक्सिमम लोग ए मान रहे हैं, कोई और, कोई और ऑप्शन, कौन? सी क्या है? हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं सी होगा। ए लॉक किया जाए सी, या कोई और ऑप्शन है? सी ऑप्शन सही है, ए गलत है। ए ऑप्शन गलत है, सी सही है। अब आप देखेंगे, अब सवाल है कि अब फिर, फिर बेसिक बात आपको, ये सबसे बेसिक इंफॉर्मेशन है और आपको मैं बता दूंगा बेसिक सी बात आपको पूछना है। अब मैं ये भी बताया आर्टिकल 245, आर्टिकल 246 बिल्कुल जरूरत नहीं है। आप बेसिक बात पे जाइए, बिना वजह आर्टिकल चक्कर में जो बहुत फंडामेंटल आर्टिकल काम के हैं वो अपने आप में याद हो जाएंगे। आर्टिकल के पीछे भाई क्षेत्राती विधि का से। अच्छा, कई लोग हो सकता है कभी नहीं पढ़ के आए हों तो एकदम अगर जिन लोगों ने गलत जवाब बताया, हौसला बुलंद होना चाहिए, सारे सवाल गलत हो जाए उसके बावजूद। अच्छा, मैं तो पॉलिटिक्स स्टूडेंट को बार बार कहता रहता हूँ, कई बार बच्चे कहते हैं, कई बार जो 2-3 साल से मतलब प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बड़े निराश होकर आते हैं मेरे पास, सर उम्र निकली चली जा रही है। मैंने किसकी? कलाम साहब 71 साल में राष्ट्रपति बने थे मेरे दोस्तों। इसे एक बात याद रखें, सारे भी सवाल गलत हो जाए, सारे एग्जाम भी गड़बड़ा जाए, हौसला। जो चाय बनाता था वो प्रधानमंत्री है, कमाल की बात करते हैं। और जवान आदमी, इसलिए याद रखिए, कई बच्चे जो पढ़ने में, कई बच्चे जो, जो पढ़ने में अच्छे नहीं होते, मैं क्लास में उनको बहुत प्रोत्साहित करता हूँ। मुझे लगता है कि आने वाले समय देश की भविष्य की तस्वीर लिखेगा ये राष्ट्रपति प्रधानमंत्री, यही से सब बच्चे बनेंगे।
द्रौपदी मुर्मू क्वालिफिकेशन क्या है? यूपीएससी पीटी पास किए थे, मेंस पास किए थे। जो कुछ नहीं करता और राष्ट्र का, और हम ग्रुप डी एग्जाम में फेल हो गए तो हम कह रहे हैं कि जीवन खत्म हो गया। ना ना दोस्तों। अच्छा अच्छा, थोड़ा ऑनलाइन क्लासेस में थोड़ी डिस्टर्बेंस आ गई है तो थोड़ा मुझे समय, तब तक आप कोई सवाल पूछना चाहें इस बीच में। अच्छा अभी मैं बत, तब तक आप कुछ पूछना चाहें तो बताएं, थोड़ा सा दो मिनट, तब मैं अगला सवाल आपको बताऊंगा। टीएमए, अच्छा आपने एक सवाल पूछा है कि टीएमए पाई फाउंडेशन केस के बारे में, तो आप याद रखिए जब भी टीएमए पाई फाउंडेशन केस की बात आती है तो अल्पसंख्यक अधिकार का मामला आता है पहला। और देखिए हर चीज़ को बिल्कुल क्रक्स में, जैसे किसी चीज़ को पढ़िए, हर जैसे फंडामेंट एक पेज पे बना लीजिए, रिवीजन रिवीजन रिवीजन। आपका उत्तर टीएमए पाई फाउंडेशन केस में दो तीन बातें हैं। तो उच्चतम न्यायालय ने कहा कि अल्पसंख्यकों को सांस्कृतिक अधिकार भारत में है, शैक्षिक अधिकार है, पहली बात उच्चतम न्यायालय ने कही। दूसरा, अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद की, अपनी रुचि की शैक्षणिक संस्थाओं की स्थापना का अधिकार है, उनके प्रशासन का अधिकार है। तीसरा कहा, फीस भी निर्धारित करने का अधिकार है, कितने बच्चों का एडमिशन होगा वो भी निर्धारित करने का अधिकार है। इसका मतलब फिर राज्य का निर्धारण कहाँ होगा? राज्य का मतलब सीबीएसई, राज्य का मतलब यूजीसी। तो क्या यूजीसी सरकार सीबीएसई का नियंत्रण ऐसी अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थाओं पर होगा नहीं होगा? तो उच्चतम न्यायालय ने कहा केवल अकादमिक क्वालिफिकेशन के लिए, बेसिक टीचर की अर्हता के लिए ये राज्य के निर्देश मानेंगे और सब मामले में स्वायत्त रहेंगे। अब ये सेंट स्टीफन का मामला फिर भी दिल्ली विश्वविद्यालय के साथ विवाद हुआ था, तो सेंट स्टीफन ने यही कहा कि हम ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है, इसलिए हमारे अंतर्गत यूजीसी भी इंटरफियर नहीं कर सकता। लेकिन इस टीएमए पाई फाउंडेशन केस में यह भी कहा गया था कि अल्पसंख्यक शैक्षणिक संस्थाएं या कोई भी शैक्षणिक संस्थाएं व्यावसायिक की संस्थाएं नहीं है, इसे डोनेशन लेना, कैपिटेशन फीस लेना ये संवैधानिक नहीं है। ये टीएमए पाई फाउंडेशन का सारांश है। और हम हर बातों के ऐसे चार पांच क्रक्स पॉइंट, बाकी सब चीज पीछे। पीटी के लिए बिल्कुल क्लियर कट, ये है तो है। थोड़ी मेरी आवाज आज गड़बड़ है क्योंकि हेल्थ ठीक नहीं है। ठीक हो गया, हाँ अच्छा ठीक हो गया। अब आपको मैं बता दूं कि क्षेत्रातीत शक्ति का मतलब क्या है। अभी आपने देखा होगा, अभी संसद का सत्र था, पहली बार भारतीय संसद ने कानून बनाया है कि हम किसी समुद्री डकैत को समुद्र में पकड़ के भारत में प्रोसिक्यूट कर सकते हैं। अभी तक हमारे पास ऐसा कोई कानून नहीं था, ये इस संसद ने बनाया है। लेकिन ये क्षेत्रातीत कानून नहीं है। क्षेत्रातीत का सीधा सा मतलब है संसद एक संप्रभु संस्था है और संसद की विधि निर्माण की शक्ति पूरे भारत तक होगी, पहला, भारत के बाहर भी होगी।
क्योंकि याद रखिए, राज्य एक भौगोलिक विचार है, कश्मीर से कन्याकुमारी यही तो राज्य है। राज्य समाज में एक अंतर होता है, पिछले बार पीटी में पूछा गया सवाल है। राज्य का मतलब क्या है? जिसके पास ठोकने पीटने की असीम शक्ति होती है वो क्या है? ठोकने पीटने की शक्ति, संप्रभुता। अच्छा, लाठी किसके पास होती है? दरोगा जी के पास। संप्रभुता को देखना हो दरोगा जी की वर्दी जाके देख लीजिए, संप्रभुता है। समाज में अब मान लीजिए कि खाप पंचायत के मुखिया है, खम्पा खाप पंचायत के मुखिया उस समाज के भाग है, राज्य के भाग नहीं है। खाप पंचायत का मुखिया में दंड नहीं दे सकता, टीचर दंड नहीं दे सकता, डॉक्टर दंड नहीं, क्योंकि समाज का पार्ट है। पुलिस अधिकारी राज्य का पार्ट है, दंड दे सकता है। इसलिए आपको याद दिला दें, राज्य एक भौगोलिक विचार है, टेरिटोरियल कॉन्सेप्ट है। समाज का विचार भूभाग से बड़ा होता है। इस्कॉन यहाँ भी है, ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में है, लेकिन समाज का दायरा बड़ा है, लेकिन समाज के पास दंड देने की शक्ति नहीं है, वो तो केवल राज्य के पास होती है। इसलिए लोग हमेशा प्रशासन में जाना चाहते हैं, क्योंकि आप जाने, अच्छा किसी को पीटने में कितना मजा आता है, एक डंडा मारा, मजा आता है कि नहीं आता है? अरे भाई, संप्रभुता की शक्ति आप देखिए, अभी कई बार हम लोग कार से चलते रहते हैं, पीछे आगे कोई छोटा सा वाहन वाला है, कितना हॉर्न तो हटाता नहीं, उसी के पीछे बस साए साए करती हुई दिल्ली पुलिस आई, संप्रभु को देखते बिल्कुल किनारे हो जाता है। किसका डर है? मैं डंडे का डर है दोस्तों। इसलिए मैं बार बार कहता हूँ, टीचर उचर कभी मत बनना दोस्तों, कोई इज्जत ही नहीं है। जो देखो वहीं धक्का मार देता है, बच्चे कई बार धक्का कुछ भी बोल देते हैं यार। अच्छा, टीचर सहने का आदी हो जाता है वैसे, हम कहते चलो यार सब बच्चे हैं, दरोगा जी कुछ भी बोल देंगे दोस्त। और ये सम, तो राज्य सम, राज्य समाज में फर्क है। अब जैसे कहते हैं कि राज्य भारतीय सरकार, तो भारत सरकार जो विधि का निर्माण करेगी वो अमेरिका में रहने वाले लोगों को वोट का अधिकार मिले या नहीं मिले, ये कौन तय करेगा? संसद। संसद इसीलिए कहा जाता है कि संसद के द्वारा निर्मित क्षेत्रातीत होती है, भारत के भूभाग के बाहर भी, यानी भारत के भूभाग के बाहर का मतलब अमेरिकन के लिए हम विधि का निर्माण नहीं करेंगे, वहाँ की उनकी संसद है। भारत में रहने वाले अनिवासी भारतीय के लिए कौन विधि का निर्माण करेगा? संसद। इसी को extra territorial power of parliament के नाम से जानते हैं। ये इंफॉर्मेटिव सवाल है। अब संसद से जरा संकल्पनात्मक सवाल लिखिए। अब अगला सवाल लिखिए। अब आप कॉन्सेप्चुअल सवाल लिखिए, संकल्पनात्मक। पहला, संसदीय शासन की सर्वाधिक मूल विशेषता है।
संसदीय शासन की सबसे बड़ी विशेषता है या सर्वाधिक मूल विशेषता है। पॉइंट नंबर एक, कैबिनेट का शासन। संसदीय शासन की सबसे बड़ी विशेषता है। पॉइंट नंबर एक, कैबिनेट का शासन। पॉइंट नंबर दो, सामूहिक उत्तरदायित्व। पॉइंट नंबर दो, सामूहिक उत्तरदायित्व। पॉइंट नंबर तीन, शक्ति पृथक्करण। पॉइंट नंबर तीन, शक्ति पृथक्करण। पॉइंट नंबर चार, पॉइंट नंबर चार, राष्ट्राध्यक्ष और शासनाध्यक्ष के पदों में पृथकता। पॉइंट नंबर चार, राष्ट्राध्यक्ष और शासनाध्यक्ष के पदों में पृथकता। बताइए क्या होगा। अच्छा, अब ये ये बात आप समझ पाए कि संकल्पनात्मक सवाल और इंफॉर्मेटिव में कहाँ अंतर आ रहा है। इंफॉर्मेशन का मतलब जहाँ सूचना हमें इकट्ठी करनी है, संकल्पना का मतलब है कि सारे संसदीय टू इसे काम नहीं चलेगा कि आपने टू फोर फाइव पढ़ लिया, टू फोर सिक्स पढ़ लिया, इससे काम में मतलब नहीं है। आप संसदीय शासन के बारे में क्या व्यवहारिक विशेषता जानते हो मुझे बताइए। और एक बार इंफॉर्मेटिव सवाल पूछा गया था, इंफॉर्मेटिव सवाल पूछा गया था, पहली लोकसभा में सबसे बड़ा विपक्षी दल कौन था? ये इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेटिव सवाल है। और एक बात तो मैंने आपको भूल ही गया कि आखिर में इसका उत्तर बताने से पहले एक चीज़ मैंने मिस किया कि आपके पढ़ने का स्रोत क्या होना चाहिए। पहले एनसीईआरटी, हाँ आंसर बता रहा हूं मैं, आंसर पर आ रहा हूं, तो आंसर का जो जुड़ा हुआ है पहले एनसीईआरटी, फिर दूसरा अब देखिए एनसीईआरटी कोर्सेज सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक एक नोट्स बना जाइए। एनसीईआरटी में इंफॉर्मेशन से आपको बता सकता हूँ कि यहाँ सवाल आया था। जो भी मैं पूछ रहा हूँ कि पहली लोकसभा में सबसे बड़ा विपक्षी दल कौन था, इसका सीधा उत्तर एनसीईआरटी बुक में लिखा गया है।
एक बात याद रखिएगा, जब यूपीएससी में पेपर सेट होता है तो भारत सरकार के ग्रंथ को मानक बनाया जाता है, या कोई बहुत एडवांस बुक हो, अच्छे नेशनल पब्लिशर से प्रकाशित हो, गाइड, मैगजीन, वो सब उनकी पेपर सेटिंग में है ही नहीं है। भाई जहाँ से एग्जामिनर रेफरेंस ले रहा है वो तो आप देख लीजिए। और मैं एग्जाम्पल बता सकता हूँ किस पेज से किस साल कैसा सवाल है। इन बेसिक बातों को हम छोड़ के चलते हैं और सारा ऊर्जा कहाँ लगा रखा है। दूसरा, भारत 2023, बस ध्यान रखिए दोनों में फर्क है। ये एक टेक्स्ट है, ये पाठ्य पुस्तक है। पाठ्य पुस्तक का मतलब है जिसको हम बार बार पढ़ते हैं, कॉन्सेप्ट के लिए पढ़ते हैं, रिवीजन करके पढ़ते हैं। ये टेक्स्ट है। कुछ गड़बड़ हो गया क्या? क्या गड़बड़ हो गया? ओ my God, कौन है यार? ओ my God, ये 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 बच्चा देश का नाम रोशन करेगा, देख लो इसको। मतलब ऐसे देखिए, ऐसे ही बिंदास लोगों की मुझे पहचान है सर, कुछ भी करें तो। देखिए, एक क्या है पाठ्य पुस्तक, क्या है, एक है टेक्स्ट। टेक्स्ट का मतलब बार बार पढ़ना है, एक बार, दो बार, तीन बार, बार बार पढ़ना है। भारत है संदर्भ, रेफरेंस। रेफरेंस बार बार नहीं पढ़ा जाता, एक बार देख लिया कोई कॉन्सेप्ट है। और मैं आपको बता दूं भारत से कहाँ कहाँ सवाल आया है, एक बार देख लिया, पॉलिटी पढ़ रहे हैं, साइंस टिक पढ़ रहे हैं, और हम क्या करते हैं कि भारत का बाद में जब शॉर्ट आता है वो देखते हैं, कुछ काम नहीं होगा उससे। मैं आपको पॉलिटी का सवाल बताऊं, एक बार सवाल ही पूछा गया प्रीवियस ईयर में कि भारत में बजट निर्माण होता है तो कौन सा डिपार्टमेंट उसे लाता है, ये सवाल है। कौन सा डिपार्टमेंट आता है? Department of economic affairs. ये स्रोत कहाँ आपको मिला? सर ने बताया हो कहीं, भारत के पहले ही पेज पे है ये स्रोत। अब आप देख लीजिए, आपने एक बार और देखा ग्राम न्यायालय, ग्राम न्यायालय ये सीधा लिखा, हमारे यहाँ पीटी में सवाल था कि ग्राम न्यायालय का क्षेत्राधिकार कहाँ है, सिविल मामले में, आपराधिक मामले में। अच्छा, भारत की, भारत का बड़ा छोटे छोटे में सब चीज़ देता है, ये फिर भारत में, भारत में लिखा गया सीधा मामला है। लेकिन ये कैसे पूछे, ये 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 बार बार टेक्स्ट बार बार पढ़ा जाता है। रेफरेंस का मतलब कुछ कॉन्टेक्स्ट है, एक बार देख लिया फिर पलट दिया, फिर देख लिया फिर बंद कर दिया, पूरा नहीं पढ़ना है, कोई भी सेक्शन पढ़िए। और पीटी के लिए जो चीज़ पढ़नी होती है जो मेंस में बिल्कुल रेफर नहीं करते, बेयर एक्ट, यानी केवल अधिनियम जहाँ पे है। लेकिन ये भी क्या है, ये रेफरेंस है, इसका मतलब कभी जरूरत हुई तो देखा। और आजकल तो गूगल भी है, तो जरूर नहीं हम बेयर एक्ट पढ़ खरीदे हैं। कई बार हमें आर्टिकल 200, जैसे आर्टिकल 200 में बार बार डिबेट हो रहा है, तो एक बार आर्टिकल 200 रेफरेंस कर लीजिए, आर्टिकल 200 में लिखा क्या गया है। अगर बेयर एक्ट को आपने एक एक आर्टिकल के हिसाब से पढ़ना शुरू कर दिया तो ये डेंजरस है, बेकार की बात है, और फिर प्रॉब्लम आती है।
कोशिश करिए इन तीन से ज़्यादा, बाकी तो कहीं आप पढ़ ही रहे होंगे, कहीं जो बेसिक है कि आपका नोट्स है उसी को बार बार रिवाइज कर जाइए। इन तीन से ज़्यादा आपको पाठ्यक्रम में आगे बढ़े इतना ही मोर देन सफिशिएंट है कि जिसने कहीं ना पढ़ा हो किसी का नोट्स वगैरह ले ले तो बेसिक बातें वहाँ से मिल जाती हैं, इतना मैं रेफरेंस कर लिया। इससे ज़्यादा विस्तार मत करिए, नहीं तो फिर अरेंज नहीं हो पाएंगी चीज़ें, और फिर विस्तार बहुत ज़्यादा होगा तो रिवीजन नहीं हो पाएगा, रिवीजन नहीं हो पाएगा तो हर चीज़ कंफ्यूज रहेगी। क्लास सिक्स से क्लास ट्वेल्थ तक अगर होता, मैं सिक्स में एक ही बार तो पढ़ना पड़ेगा, बेसिक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया। मेंस में तो आइडिया बनाना पड़ता है, पीटी में क्या है कि बेसिक इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया, तो वो चीज़ें आपके फिर दायरे में रहेंगी। कई बार जितने अप्लाइड किस्म के सवाल है उसमें 99% सवाल एनसीईआरटी से है, 99%। लेकिन अब गलती कहाँ होती है, कई बार लोग वेयर एक्ट क्या करते हैं, एक एक आर्टिकल, एक आर्टिकल शुरू किया 395, एक भी काम का नहीं आएगा, सब हौच पौच हो जाएगा। ऐसे इसे रेफरेंस और टेक्स्ट दोनों का फर्क होता है। रेफरेंस का मतलब कभी कभी मैं कंसल्ट कर लेना है, टेक्स्ट का मतलब है बार बार उसी को रिवीजन के साथ पढ़ना है। अब सवाल का उत्तर बताइए, बी का क्या है ऑप्शन है? सामूहिक उत्तरदायित्व। आप याद रखिएगा, ये जब सेपरेशन ऑफ पावर भी संसदीय शासन की विशेषता है, लास्ट वाला जो पॉइंट हमने लिखा वो भी संसदीय शासन की विशेषता है। कई बार तो ऐसा होता है कि भाई राष्ट्राध्यक्ष और शासनाध्यक्ष के बीच अंतर, ये भी तो संसदीय शासन की विशेषता है। कई बार ऐसा संभव है कि मैं आपको बिल्कुल चार ऑप्शन दूंगा, चार के चार सही होंगे, एक को टिक करिए। कई बार मैं चार ऑप्शन दूंगा, चार के चार गलत होंगे, एक सही होगा, टिक करिए। दोनों ऑप्शन होते हैं हमारे पास। इसका मतलब है कि इसमें ऑप्शन होगा सामूहिक उत्तरदायित्व। ये संसदीय शासन की सबसे बड़ी विशेषता है। अब इसी बात को पढ़ के फिर सीखिए, जैसे संघात्मक शासन, तो संघात्मक शासन की चार विशेषताएं हैं, तो उसमें मूल सबसे क्या है, ये आईएएस में पूछा गया सवाल है। लेकिन अब लास्ट सवाल लिख लीजिए, अप्लाइड किस्म का सवाल कैसे हो सकता है संसदीय शासन से, अब लिखिए। अनुप्रयोगात्मक सवाल कैसा हो सकता है, लिख लीजिए। अनुप्रयोगात्मक पहला अप्लाई अनु अनुप्रयोगात्मक कह लीजिए, करंट अफेयर बेस कह लीजिए, वर्तमान घटनाक्रम के आधार पर कह लीजिए, यानी जिसका सीधा उत्तर आपको संविधान और वेयर एक्ट में नहीं मिलता। लिख लीजिए पहला, भारत में भारत में अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का वार्षिक सम्मेलन होता है। भारत में अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का वार्षिक सम्मेलन होता है।
अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का वार्षिक सम्मेलन होता है जिसमें शामिल होते हैं, जिसमें शामिल होते हैं ऑप्शन ए लोकसभा स्पीकर, जिसमें शामिल होते हैं ऑप्शन ए लोकसभा स्पीकर, विधानसभाओं के स्पीकर, उसी में है, एक ही पॉइंट है, लोकसभा स्पीकर, विधानसभा स्पीकर, केंद्र शासित क्षेत्र, केंद्र शासित क्षेत्र में विधानसभाओं के स्पीकर, केंद्र शासित क्षेत्र में विधानसभाओं के स्पीकर, केंद्र शासित क्षेत्र में विधानसभाओं के स्पीकर, ऑप्शन बी लोकसभा के, ऑप्शन बी लोकसभा के स्पीकर, लोकसभा के स्पीकर और लोकसभा के, लोकसभा के पूर्व स्पीकर, लोकसभा के स्पीकर, लोकसभा के पूर्व speaker, option C, option C Lok Sabha के स्पीकर, पूर्व स्पीकर, ऑप्शन सी लोकसभा के स्पीकर, पूर्व स्पीकर और राज्य विधानसभाओं के पूर्व स्पीकर, राज्य विधानसभाओं के पूर्व स्पीकर, ऑप्शन डी स्पीकर, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, स्पीकर सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल, सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, राज्यपाल। क्या ऑप्शन है? क्या? देखिए मैं किस सवाल, अभी जयपुर में, अभी जयपुर में अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन हुआ और आपको बता दें आईएएस के प्रीवियस ईयर पेपर आप देखेंगे तो उसमें लिखा क्या गया है कि क्या, क्या अगर संसद में, ये प्रीवियस ईयर का सवाल आप देखिएगा, ईयर मुझे थोड़ा मिस हो जाता है, तो क्या संसद के द्वारा संचालन के नियम जहां पर न हो तो वहां राज्य विधानसभा का स्पीकर अपने नियम बना सकता है? Answer correct. हमारे यहाँ अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन इसीलिए होता है क्योंकि आज तक हमारे यहाँ सदन के संचालन के बारे में पूरे भारत में यूनिफॉर्मिटी नहीं है। यानी मध्य प्रदेश का सदन अलग तरीके से चलता है, बिहार का अलग तरीके से चलता है। कोशिश किया जा रहा है कि चीज़ें यूनिफॉर्म रहें। जैसे एक बड़ी बेसिक बातें, और अखिल भारतीय पीठासीन अधिकारी सम्मेलन इसीलिए होता है। यद्यपि इस बार तो न्यायपालिका का मुद्दा ज़्यादा गहमा गहमी वाला हो गया, तो बड़ा लॉजिकल अगर पीठासीन अधिकारियों का सम्मेलन है तो उसमें स्पीकर तो रहेगा लोकसभा का, बाकी राज्यों के स्पीकर रहेंगे, भाई विधानसभा के स्पीकर रहेंगे, और जहाँ विधान केंद्र शासित क्षेत्र विधानसभा है वहाँ के स्पीकर रहेंगे। यानी अब हमने एक इन्फॉर्मेशन आपसे देखा तो प्रीवियस ईयर, अपने प्रीवियस ईयर को पेपर के बेस बनाकर मैं पिक करता हूँ कहाँ कहाँ से एग्जामिनर का ध्यान है, कहाँ कहाँ सवाल पूछ सकता है, अप्लाइड भी, सैद्धांतिक भी और सूचनात्मक। तो जब आप प्रीवियस ईयर के सवाल को आप देखते हैं तो वहाँ देखना, मैं क्यों कर रहा हूँ बार बार देखिए, ये टेंडेंसी आप में होनी चाहिए। जब आप में से कई बार बच्चे मुझसे सवाल पूछते हैं क्लास वगैरह में कि ये सवाल पूछा जा सकता है, तो मैं सीधा कहता हूँ नहीं, नहीं, मतलब वन परसेंट चांस है, नाइन्टी नाइन परसेंट नहीं। तो ये आपके पास ये विचार हो जाना चाहिए कि धीरे धीरे नजरिया, अच्छा ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मेन आइडियाज़ होते हैं, कॉन्सेप्ट होते हैं। वे हर चीज़ पढ़ना शुरू कर देंगे फिर तो वैसे भी सब कन्फ्यूज रहेगा। और एक ही तरीका, जितना बार रिवीजन करेंगे उतने कन्फ्यूज़न कम होते जाएंगे। लास्ट वाली बात फिर अगर एक सवाल आपसे अभी पेपर ही बंटवा देंगे, लास्ट वाली बात फिर याद रखने की है कि जब हम पीटी एग्जाम में पढ़ते हैं, देखिए मेंस और पीटी में कहाँ बेसिक फर्क पढ़ने के तरीके में आ जाता है। जैसे पढ़ने के तरीके मेंस और, जैसे जब हम पीटी में पढ़ते हैं तो जब हम दो तीन शब्दों का प्रयोग करेंगे तो read between the lines, mains में इसकी कोई जरूरत नहीं है। कैसे? जैसे मैं यूज कर रहा हूं, मैं यूज कर रहा हूं विधानसभा, फिर यूज कर रहा हूं विधानमंडल। पीटी के लिए इन दोनों बेसिक शब्दों का अंतर जानना जरूरी है। मेंस के लिए बिल्कुल फर्क नहीं, नहीं पड़ता। मेंस में इंटरचेंजेबली यूज करते हैं। विधानसभा विधानमंडल में अंतर जानना हमें जरूरी है। यानी विधानसभा अलग है, विधानमंडल अलग है, विधायिका अलग है, संसद अलग है। हम सामान्यतः लिखते समय विधायिका संसद दोनों को एक ही मान के चलते हैं। पीटी में ऐसे बेसिक डिफरेंस हम बताने का प्रयास मेन से मतलब ही नहीं होता। जैसे मंत्रिपरिषद और मंत्रिमंडल में क्या अंतर है, बेसिक बात आपको एकदम अलग जान के चलनी चाहिए। मेंस लिखते समय में कहीं आवश्यकता नहीं पड़ती। मंत्रिपरिषद मंत्रिमंडल में क्या अंतर है, इन बेसिक बातों को हमेशा ध्यान में रखिए। Read between the lines.
अब मैं आपसे सवाल करूंगा, कहाँ हम पढ़ने में पीटी में गलतियां करते हैं, इसलिए एक एक कहा तो एक ही चीज़ को बार बार पढ़ने में विस्तार नहीं, बस एक ही चीज़ को रिपीट करके रिपीट करके रिपीट करके जितनी बार उसको पढ़ेंगे। जैसे कि मैं सवाल आपसे पूछूं, ये बात आप जानते भी हैं कि हमारे यहाँ संसद में कोरम कितना होता है? क्या बोला आपने? तो देखिए, जब जब आप कहते हैं एक बटा दस, गलत तरीका है। कुल सदस्यों की संख्या का एक बटा दस। तो अब पीटी में पढ़ रहे हैं तो उपस्थित सदस्य हैं, कुल सदस्य हैं, इसे फर्क आ जाएगा। कुल सदस्य हैं, उपस्थित सदस्य हैं, सदन की संख्या है, सदस्यों की संख्या है। इन बेसिक बातों को बारीक तरीके से पढ़ने का डालिए, नहीं फिर हड़बड़ी में गड़बड़, क्वेश्चन गड़बड़ होगा। और जहां सब जो चैप्टर सबसे डेंजरस है संसदीय शासन का, क्योंकि यहाँ दिखता कुछ है होता कुछ है। संसदीय शासन के सवाल सबसे डेंजरस श्रेणी में आते हैं, क्यों? दिखता कुछ है होता क्यों है, कैसे दिखता कुछ है होता कुछ है। लिख लीजिए सवाल, संसदीय शासन से एक सवाल लिख लीजिए। यहाँ पे आप क्या टिक करेंगे, एक एक बेसिक कठिनाई आती है। प्रश्न लिख लीजिए, मंत्री मंत्री अपना पद धारण करेगा, मंत्री अपना पद धारण करेगा भारत की राज्य व्यवस्था में, मंत्री अपना पद धारण करेगा भारत की राज्य व्यवस्था में। ऑप्शन एक, राष्ट्रपति के इच्छानुसार या राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। ऑप्शन बी, प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत, ऑप्शन बी प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत। ऑप्शन सी, संसद में विश्वास मत रहने तक, संसद में विश्वास मत रहने तक।
विश्वास मत रहने तक। ऑप्शन डी, सदन की सदस्यता बने रहने तक। सदन की सदस्यता बने रहने तक। क्या ऑप्शन होगा? क्या? अब बहुत ध्यान से देखिएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ध्यान से देखिएगा, मेरी बात सुन लीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ध्यान से देखिएगा। इस बात में देखिए, संसदीय शासन बड़ा डेंजरस टॉपिक है, मैंने पहले बता दिया। क्यों? क्योंकि इस पे बार बार एक विवाद उठता है, इसलिए जरा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को ध्यान से देखें तो एक दो दो शब्द आता है। एक है भारतीय संविधान के अनुसार। अब अब एग्जामिनर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पर आप आईएएस का देखिएगा, और आईएएस में तो क्लियर कट डिवीजन आने लगा है दो तीन साल से। इसके पहले इस बात बड़ा कंफ्यूजन था कि हमें क्या उत्तर दें, क्योंकि आप जानते हैं कोर्ट में बार बार डिस्प्यूट होगा प्रश्न पर, तो यूपीएससी के लिए फजीयत है वो। अब प्रश्न के टैग को आप देख लेंगे, अगर लिखा है कि अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, और ये जहां पे अंतर आता है वो संसदीय शासन ही है, क्योंकि काम कुछ और करता है, करता है तो कन्हैया मेरा नाम हो रहा है, नाम द्रौपदी मुर्मू का हो रहा है, काम कौन कर रहा है? इसे याद रखिए भाई, डायस्पोरा का सम्मेलन पहले संबोधित करने कौन गया, प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति? प्रधानमंत्री क्या? मैं राष्ट्रपति। एक बार तो भी द्रौपदी मुर्मू मिली किसी पब्लिक कार्यक्रम में, द्रौपदी मुर्मू बैठी नहीं थी, कोई मोदी खड़े थे। लोग सुरक्षा कर्मी, मैडम आप प्रोटोकॉल में आप बड़ी, पहले आप बैठेंगे तब प्रधानमंत्री बैठेंगे। तो गाड़ी पहले मैं बैठ जाऊं, आप बैठ जाइए। हकीकत की बात तो ये है, राष्ट्रपति की शक्तियां कहाँ से आती हैं? ताऊ से। कौन कह रहा संविधान से? मतलब मजाक में मैं कह रहा हूँ, संविधान से ही आती है, आती संविधान से ही है, तो अब गलत नहीं हो। लेकिन सवाल यह है तो जो ऑप्शन दो, दो ऑप्शन बार बार देखिएगा। दूसरा है अकॉर्डिंग टू इंडियन पॉलिटी। जब मैंने शब्द का प्रयोग किया भारतीय राज्य व्यवस्था से, इसका मतलब मैं आपसे व्यवहारिक सवाल पूछ रहा हूं, मुझे सैद्धांतिक संविधान में क्या लिखा गया ऐसा नहीं होता। अच्छा, व्यवहार में रविशंकर प्रसाद रहेंगे नहीं रहेंगे कौन तय करता है? हमने क्या प्रश्न दिया है? हमने सबसे कहा भारतीय राज्य व्यवस्था, मैंने सब संविधान कहा ही नहीं। इसे संविधान होगा उत्तर अलग होगा, व्यवहार होगा तो उत्तर। इसलिए कहा भी जाता है प्रधानमंत्री को अधिकार है कि अपने टीम का निर्माण करे व्यवहार में, इसलिए प्रधानमंत्री की। अच्छा, व्यवहार में पावरफुल कौन है? अगर लिखा होगा संविधान के हिसाब से, एकदम यहीं पर अगर पॉलिटिक्स बजाय क्या टैग होता? संविधान, तो मैं किसको टैग कर देता? राष्ट्रपति। इसे आप याद रखिए, संविधान के अनुसार राष्ट्रपति मंत्रियों की नियुक्ति करता है, राज्यपाल की नियुक्ति करता है, वो न्यायाधीश की नियुक्ति करता है, लेकिन सारी नियुक्तियां करता कौन है? किसी का हस्ताक्षर होता है और किसी के निर्देश होते हैं। राष्ट्रपति केवल हस्ताक्षर करने के लिए, राष्ट्रपति बनने का बड़ा फायदा यह है, मुगल गार्डन बैठ के चाय कॉफी पीने का बड़ा मजा है, काम हम कुछ नहीं है। राष्ट्रपति ताऊ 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 देख रहे हैं चेहरे पर ताऊ चलते हैं। तो मैंने देख, अच्छा प्रधानमंत्री के सिक्योरिटी गार्ड ज्यादा है या द्रौपदी मुर्मू के? प्रधानमंत्री भी चल बेंगलुरु में चल रहे थे, मैंने कहा माय गॉड, शक्तिमान को लटका हुआ है जीप से, बारह बारह लोग, बारह एसपीजी के लोग, ये पुलिस वुलिस वाले नहीं है, बारह एसपीजी के लोग, और द्रौपदी मुर्मू जाती है एक अधिकारी है। पावरफुल कौन है? तो ये संसदीय शासन बार बार प्रॉब्लम आती है। यहाँ पे कई बार वेयर एक्ट बार बार रिफर करेंगे, वेयर एक्ट बार बार रिफर करेंगे। अब जरा आप लोगों को सवाल दे दीजिए, क्वेश्चन पेपर बांट दीजिए। अब मैं क्वेश्चन पेपर बंटवा रहा हूँ, जरा वो ट्राई ट्राई करिए थोड़ा, उसके बाद फिर मैं आपको बताऊंगा। क्वेश्चन पेपर आप बांट दीजिए। अच्छा, इसका आंसर क्या होगा? आप तो आंसर आपको बता देना चाहिए। व्यवहार में क्या होगा? प्रधानमंत्री। राज व्यवस्था में प्रधानमंत्री, संविधान में राष्ट्रपति। आप जरा टेस्ट सॉल्व कर लीजिए।